Hello everyone, guys, my name is Vinit Kakriya and I am your quant teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW. दोस्तों अभी हाल ही में हमने न्यू ईयर को वेलकम किया एकदम शानदार भौकाल तरीके से, मस्त सेलिब्रेट किया, मस्त जश्न किया। उसमें हमने आपको न्यू ईयर धमाका दिया है, लाइव डीपीपी सॉल्यूशन हम लेकर आ रहे हैं और इस कमिंग वेंसडे यानी जो वेंसडे आ रहा है उसमें मेरा डीपीपी सॉल्यूशन मैं लाइव लेकर आ रहा हूँ। पहले दो टॉपिक पर, रेशो प्रपोर्शन, पार्टनरशिप वेरिएशन। तो ये सब बातें, ये सब सरप्राइज हमने आपको रिवील कर दिया है। और जितना सेलिब्रेट मस्ती हमने की है भाई, हमने हर चीज़ को बैलेंस भी तो करना है ना। तो अब आ जाओ दोस्तों वापस ट्रैक पे, अपने स्टडी के, अपने मेहनत के ट्रैक पे, और शुरुआत करते हैं फिर से अपनी उसी फाउंडेशन सीरीज को जो हमने शुरुआत की थी लास्ट ईयर, है ना। अब इसी को कंटिन्यू करेंगे। तो दोस्तों आज जो मैं आपके सामने एक टॉपिक लेकर आया हूँ उसका नाम है Time and Work। देखो जो लोग अभी हमारे साथ नए नए जुड़े हैं, हमारी प्लेलिस्ट आपको चैनल पे दिख जाएगी, अपने टाइम के हिसाब से उसको देखना शुरू रखो। लेकिन आप बिल्कुल इस टॉपिक के साथ भी मेरे साथ जुड़ सकते हो, क्योंकि यस हम हर चीज़ बेसिक से स्क्रैच से ले रहे हैं, तो ये आपको पूरी तरह पल्ले पड़ेगा, ये हमारी गारंटी, ठीक है। तो आज जो हम सेशन ले रहे हैं Time and Work session number one, yes इस टॉपिक के, जैसे आपको पता है कि क्वांट में अभी सबसे ज़्यादा डोमिनेटिंग सेक्शन जो चल रहा है वो अरिथमेटिक चल रहा है, है ना। दो तीन साल के cat को अगर देख लो तो, और लगभग अलजेब्रा भी। तो अरिथमेटिक में भी सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट या वास्ट टॉपिक माने जाते हैं, एक तो टाइम स्पीड डिस्टेंस है जिसका बेसिक फाउंडेशन अभी हमने कवर किया पिछले दो सेशंस में, और दूसरा Time and Work। तो yes guys, Time and Work को भी हम दो सेशन में करने वाले हैं। तो आज है सेशन नंबर वन, नेक्स्ट वीक में रहेगा सेशन नंबर टू। तो गाइज बिना किसी देरी के आज जाओ शुरुआत करते हैं। क्या आज हम पढ़ने वाले हैं पहले वो समझ लो, और फिर बची हुई जो भी बातें Time and Work की वो हम नेक्स्ट सेशन में करेंगे। तो पहले तो जानेंगे भाई Time and Work में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, उसको टैकल कैसे करना है, टैकल करने की मेथड क्या है, ट्रिक्स क्या है, है ना, उसको समझेंगे। So basics about Time and Work। उसी तरह गाइस पाइप्स एंड सिस्टर्न, ये दो जो टॉपिक है ना, दो जिस्म एक जान, एक ही कॉइन की दो साइड्स है। नाम अलग अलग है दोस्तों, लेकिन type of question, level of question, जो उसमें ट्रिक्स, फंडाज, मेथड यूज होती है वो दोनों में सेम है बिल्कुल। कई बुक्स में आपको अलग अलग टॉपिक दिखेंगे, लेकिन नहीं, मैं जैसे बोल रहा हूँ ये दो जिस्म एक जान है, ये एक ही वैरायटी है, है ना। तो ये क्या होता है वो भी हम कवर करेंगे, एंड फिर इससे रिलेटेड प्रैक्टिस क्वेश्चन। फिर इसके अलावा जो भी बच जाएगा, जैसे कि relationship between time and efficiency, फिर relationship between time and wages of the worker, ये सब हम देखेंगे नेक्स्ट सेशन में। और भी बहुत सी चीज़ें, ठीक है, वो हम देखेंगे नेक्स्ट सेशन में। लेकिन अगर फाउंडेशन आज अगर सही हो जाएगा तो नेक्स्ट सेशन आपको हलवा लगेगा, है ना। तो गाइज बिना किसी देरी के let's start basics about Time and Work। पहले तो हम जानते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं Time and Work में और उसको टैकल कैसे करना है। यार देखो Time and Work को मैं अपनी तरफ से दो लेवल में बांटता हूँ, मतलब उसको सॉल्व करने की मेथड जो है मेरे हिसाब से वो दो है, टू मेथड। अब आपकी मर्जी में दोनों बताने वाला हूँ, वो अब आपकी मर्जी है आपको किस ट्रैक से, किस मेथड से, किस ट्रिक से जाना है, ठीक है। तो गाइज एक तो मैं बोलता हूँ रैंडम अप्रोच, ये मैंने नाम दिया है।
रैंडम अप्रोच और एक मैं बोलता हूँ स्टैंडर्ड अप्रोच, ठीक है। So random approach, standard approach. अब ये क्या है, ये दोनों मैं आपको बताऊंगा गाइस, बने रहो। और कैसे सॉल्व होता है, अब आपको जो मेथड बेस्ट जाएगी आप उससे जाओ, अपनी प्रैक्टिस उसी से करो, लेकिन याद दोनों रखो, है ना, दिमाग में दोनों रखो, कब कौन सी मेथड क्लिक हो जाए, कब कौन सी मेथड काम आ जाए, you never know. मैं मानता हूं कि जल्दी आंसर लाना है, फास्ट आंसर लाना है, तो ये बेस्ट है, ठीक है। किसी किसी को ये भी कोई ज़्यादा लेंदी नहीं है, बट हाँ ये थोड़ा ज़्यादा फास्ट है। किसी किसी को ऐसा है कि नहीं सर ये दस दस चीज़ें दिमाग में घूमती है, रैंडम अप्रोच, एक स्टैंडर्ड सिस्टमेटिक अप्रोच रहा ना तो हमें बहुत ईजी लगता है, तो फिर आप इससे जाओ, दोनों सही है, ठीक है। तो गाइज रैंडम अप्रोच क्या है, स्टैंडर्ड अप्रोच क्या है, हम दोनों देखेंगे। सबसे पहले तो हम रैंडम अप्रोच देखते हैं। मैं अब आपको एक क्वेश्चन देता हूँ, सिंपल सा क्वेश्चन, ठीक है। एक क्वेश्चन गाइज हम ये लेते हैं कि मान लो एक वर्क डन है, जो ए नाम का वर्कर, कोई भी वर्क है, मान लो ये दीवार खड़ी करना, इस दीवार को खड़ी करना है, और ये दीवार अकेला ए, मैं आपको पहले रैंडम अप्रोच बताता हूँ, अकेला ए अगर इस दीवार को खड़ी करने की कोशिश करे तो वो दस दिन लेता है, टेन डेज, और अकेला बी अगर इस दीवार को खड़े करने की कोशिश करे तो फिफ्टीन डेज लेता है। यानी दस दिन अकेला ए आएगा, काम करके पूरी दीवार खड़ी करके निकल जाएगा। वही कॉन्ट्रैक्ट अगर हमने सिर्फ बी को दिया तो वो आएगा पंद्रह दिन लेगा, फिफ्टीन डेज, और काम खत्म करके निकल जाएगा। लेकिन क्वेश्चन पूछ रहा है how many days required if both A and B work together. Guys समझ रहे हो क्वेश्चन किस टाइप का आ रहा है? ए का इंडिविजुअल रिक्वायर्ड डेज उसने दे दिया है, बी का इंडिविजुअल रिक्वायर्ड डेज उसने आपको दे दिया, लेकिन पूछ क्या रहा है कि भाई अगर हम ये सिर्फ ए सिर्फ बी को ना देते हुए दोनों को भाईचारे से दे दे कि भाई तुम दोनों इस काम को कंप्लीट करो मिलजुल कर, टुगेदर, साइमल्टेनियसली, तो guys how many days will be required. तो यार क्वेश्चन आपको बोल दिया how many days will be required if both work together, both A and B work together. अब आपको मैं पहले बताता हूँ रैंडम अप्रोच, फिर इसी चीज को हम स्टैंडर्ड अप्रोच से भी करेंगे कि ए को दस दिन लगते हैं, बी को फिफ्टीन डेज लगते हैं, तो फिर और दोनों में देखोगे आप आंसर सेम आएगा, टुगेदर कितने दिन लगेंगे, दोनों का आंसर सेम। सबसे पहले तो पता है रैंडम अप्रोच को रैंडम क्यों बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पे टोटल वर्क डन आप चाहे जो मर्जी ले सकते हो। मैं रैंडम अप्रोच को रैंडम नाम क्यों दिया, क्योंकि यहाँ पे आपको सबसे पहले तो टोटल काम कितना करना है भाई वो देखना होगा। अगर हम कोई भी चीज़ सिंपल सी कॉमन सेंस की बात है यार, मैं आपको बोलूँ कि आपको ये ये काम करना है, आप देखोगे ना कि काम की गहराई कितनी, उसके हिसाब से आप मुझे डेडलाइन दोगे कि ठीक है सर दो दिन लगेंगे। मैं आपको बोलूँगा कि भाई आपको बस अपने दस किलोमीटर पे एक गाँव है वहाँ से एक चीज़ लानी है, आप बोलोगे सर दो घंटे में लेकर आऊँगा। मैं आपको बोलूँगा भाई आप किस आपके गाँव से, आपके टाउन से, आपके सिटी से दो सौ किलोमीटर पे एक गाँव है, वहाँ से आपको लाना है, एक चीज़ लानी है, तो आप दो घंटे में लेकर आओगे? नहीं, तब आप थोड़ा सा डेडलाइन ज़्यादा लोगे। अगर मैं आपको कंट्री बदल दूं कि भाई इस कंट्री से दूसरे कंट्री में जाकर आपको चीज़ लाना है, आप और ज़्यादा डेडलाइन दोगे, तो आपको टोटल वर्क डन की गहराई कितनी वो समझना ज़रूरी है। और इसीलिए गाइस यहाँ पे हर क्वेश्चन में पहले तो टोटल वर्क डन डिसाइड कर लो।
रैंडम अप्रोच में। स्टैंडर्ड अप्रोच में डिसाइड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि यहाँ पे हमारा डिसाइडेड रहेगा, इसलिए इसको स्टैंडर्ड बोला जाता है। तो गाइज समझना, बने रहो, जिनको ये चीज़ें आती है बहुत बढ़िया, आगे प्रैक्टिस क्वेश्चन शानदार आने वाले हैं आपके लिए, लेकिन जिनको नहीं आता है बेसिक से पढ़ रहे हो सुनो। तो यस, ए दस दिन में करता है, बी फिफ्टीन डेज में करता है, और पता है यहाँ पे टोटल वर्क डन आप ऐसा मान लो जो ए और बी के डेज का कॉमन मल्टीपल है। मानने के लिए तो आप कुछ भी मान सकते हो, hundred unit, sixty unit, two hundred unit of work done, five hundred unit of work done, इतना काम हमें करना है, कुछ भी मान सकते हो। लेकिन अगर आप ऐसी वैल्यू मानोगे ना जो इन दोनों का टेन डेज और फिफ्टीन डेज का कॉमन मल्टीपल है, तो फिर आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। तो गाइस टेन और फिफ्टीन का कॉमन मल्टीपल को है थर्टी, तो मैं मान लेता हूँ मेरे को जो काम करना है वो है thirty units. Total work done कितना है मेरा, थर्टी यूनिट्स। मतलब मान लो ये दीवार खड़ी करना यानी thirty units of work done करना है, ठीक है, ये उसकी गहराई हुई। या ये दीवार खड़ी करने वाले एग्जाम्पल को छोड़ दो और ऐसा एग्जाम्पल मानो कि हमें एक प्रोडक्ट बनाना है जिसकी क्वांटिटी कितनी, थर्टी यूनिट्स, समझ रहे हो। ए नाम का वर्कर ये थर्टी यूनिट बनाता है दस दिन में, बी नाम का वर्कर वही थर्टी यूनिट बनाता है पंद्रह दिन में। क्वेश्चन बोल रहा है कि बोलो दोनों अगर साथ में मिल जाए तो कितना दिन लगेगा। तो गाइस अब ए नाम का वर्कर अगर दस दिन में बनाता है तो आप क्या निकालो, आप निकालो इफिशियंसी ऑफ ए कि वो अकेला एक दिन में कितना निकालेगा, अकेला एक दिन में कितना प्रोड्यूस करेगा। तो सिंपल सी बात है यार, थर्टी यूनिट अगर वो दस दिन लेता है तो ए कितना लेगा, thirty upon ten, three units per day. मानते हो कि नहीं? कॉमन सेंस है, मतलब ये डिवाइड भी करने की जरूरत नहीं है, इसलिए तो कॉमन मल्टीपल लो, आप थर्टी लो, सिक्सटी लो, नाइन्टी लो। अब इसके लिए पता है आपका टेबल्स का नॉलेज होना जरूरी है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि यार अगर आपको चैंपियन बनना है ना क्वांट में, तो पहले तो टेबल पे काम करना शुरू करो, है ना। हर चीज इर्द गिर्द यहाँ पे इसके इर्द गिर्द आके रुक जाएगी टेबल्स के, जब बात कैलकुलेशन की आएगी। तो टेबल तो यार मस्ट है, मतलब मस्ट यानी मस्ट है। बाद में स्क्वायर स्क्वायर रूट याद होना जरूरी है, क्यूब क्यूब रूट याद होना जरूरी है, लेकिन यार वो सेकेंडरी बट प्राइमरी टेबल्स। अगर टेबल्स याद है तो टेन का टेबल, फिफ्टीन का टेबल देखते से क्लियर हो जाएगा यार थर्टी इज द नंबर जो दोनों के टेबल में आता है। Ten three are thirty, fifteen two are thirty, sixty भी चलेगा, नाइन्टी भी चलेगा, है ना, कुछ भी चलेगा, पर मल्टीपल में लो। इसी कंसेप्ट को एलसीएम भी बोला जाता है, लेस देन, ये लेस, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है। एलसीएम जो हमने लिया है थर्टी, ये टेन और फिफ्टीन का लीस्ट कॉमन मल्टीपल है। उसकी बात हम बाद में करेंगे जब हम नंबर सिस्टम स्टार्ट करेंगे। लेकिन गाइस अभी फिलहाल आपको ये समझना है कि ऐसा नंबर लो जो इन दोनों डेज का क्या हो, मल्टीपल हो। कभी कभार तीन भी हो सकता है, तो बस आपको मल्टीपल लेना है यार। तो मैंने मान लिया कि ए जो दस दिन में काम कर रहा है वो तीस यूनिट बनाने का काम है, बी जो पंद्रह दिन में कर रहा है वो भी तीस यूनिट बनाने का काम है। तो ये तीस यूनिट का काम अगर दोनों साथ में मिलकर कर ले तो कितना दिन लगेगा। तो ए अकेला कितना दिन कर रहा है, three units per day. B अकेला एक दिन में कितना करेगा, अगर मान लो फिफ्टीन डेज लगा रहा है वो तीस यूनिट बनाने के लिए, तो एक दिन में कितना बना लेगा दोस्तों, टू यूनिट्स है ना, पर डे, मतलब दोनों मिलाकर, क्वेश्चन ने दोनों को मिलाकर बोला ना, दोनों मिलाकर कितने दिन ले रहे हैं, फाइव यूनिट बना रहे हैं एक दिन में। ये ए का पर डे, ये बी का पर डे, तो एक दिन में दोनों मिलाकर कितने यूनिट्स बना रहे हैं, फाइव यूनिट्स। क्वेश्चन बोल रहा है तीस यूनिट के लिए कितना, अरे भाई बच्चा भी टोटल वर्क डन थर्टी यूनिट है, तो बच्चा भी बता देगा कि एक दिन में पांच यूनिट, तो तीस यूनिट के लिए छह दिन। एक दिन में पांच यूनिट तो थर्टी यूनिट्स के लिए कितना डेज लगेगा, six days will be required if both A and B work together. That's it guys. इस टॉपिक को अननेसेसरी हेवी बना के रखा है, हलवा है ये टॉपिक, जेन्युइनली हलवा है, लेकिन आप इसको सही ढंग से करो। तो आप एक तो ये मेथड लो, यहाँ पे आपने random approach total work done कुछ भी, अ, अ, जरूरी नहीं कि मैंने थर्टी लिया इसलिए सिक्स आया। आप गाइस यहाँ सिक्सटी लेके देख लो। अगर मैं मान लूँ total work done sixty, sixty unit से टोटल वर्क डन, स्टैंडर्ड की हम बाद में बात करेंगे, ठीक है, अभी पहले ये समझ लो। तो अगर टोटल वर्क डन सिक्सटी यूनिट्स है दोस्तों, तो मुझे बताओ अब ए का पर डे का काम कितना हो जाएगा, दस दिन में कर रहा है ना, ये डेटा तो सेम रहेगा, ए अकेला दस दिन में कर रहा है तो सिक्सटी यूनिट, और अगर वो दस दिन में कर रहा है तो एक दिन में कितना, six units per day, six units per day. B साठ यूनिट कितने दिन में कर रहा है, पंद्रह, तो फोर यूनिट्स पर डे, मतलब ये हुआ पर डे का दोनों का, तो दोनों का मिलके पर डे कितना हो गया, टेन यूनिट्स। तो एक दिन अगर दस यूनिट बनाते दोनों मिलकर तो साठ यूनिट के लिए कितना लेगा, again same six days. Sixty unit के लिए एक दिन में दस यूनिट तो सिक्सटी यूनिट के लिए कितना गाइस, सिक्स डेज। देखो सेम आंसर आया irrespective of different total work done assumption. एक जगह आपने थर्टी एज्यूम किया, एक जगह सिक्सटी एज्यूम किया, डजंट मैटर, रैंडम अप्रोच है, कुछ भी एज्यूम करो। इनफैक्ट हंड्रेड भी करते तो घूम फिर कर आंसर वही आता, लेकिन थोड़ा कैलकुलेशन पार्ट बढ़ जाता क्योंकि हंड्रेड ये टेन का तो मल्टीपल है, फिफ्टीन का नहीं है, तो थोड़ा फ्रैक्शन आता, फिर उसको सिंप्लीफाई करते और वही चीज़ें बनती। ठीक है गाइज, तो सिंपल सी बात है दोस्तों कि अगर आपको रैंडम अप्रोच से जाना है तो जो भी ए के डेज, बी के डेज, सी के डेज, इन शॉर्ट क्वेश्चन में जो भी डेज दिया है ना, तो उनका एक कॉमन मल्टीपल एज्यूम करो as a total work done, कि भाई इतना यूनिट्स ऑफ काम हमें करना है, समझ रहे हो, इतना यूनिट्स ऑफ काम हमें करना है। कॉमन मल्टीपल लो तो फिर आपको ए का एक दिन का यूनिट्स मिलेगा कि इतने यूनिट वो अकेला ए बना लेगा, फिर बी का भी इतने यूनिट अकेला बी बना लेगा, फिर दोनों मिलकर कितना वो मिल जाएगा। कभी कभार सी भी होता है, तीन तीन वर्कर होते हैं, तो अकेला सी इतना यूनिट बना लेगा, तो तीनों मिलकर कितने वो आपको समझ जाएगा। तो तीनों मिलकर एक दिन में इतना बना रहे तो बच्चे जितना भी यूनिट आपने एज्यूम किया है उसके लिए कितना दिन, टेन यूनिट्स अगर एक दिन में तो साठ के लिए कितना, सिक्स डेज। फाइव यूनिट अगर एक दिन में तो थर्टी के लिए कितना, सिक्स डेज।
पाँच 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 पाँच। क्लियर है गाइस? तो this is your random approach, जहां पे आप total work done randomly assume कर रहे हो, इसलिए मैं इसको रैंडम अप्रोच बोलता हूं। अब स्टैंडर्ड अप्रोच क्या ये समझो गाइस। सेम क्वेश्चन, ए दस दिन लेता है एक काम को करने में, बी फिफ्टीन डेज लेता है उसी काम को करने में, बट पता है यहाँ पे टोटल वर्क डन हम ten unit, thirty unit, sixty unit, hundred unit नहीं मानेंगे, यहाँ टोटल वर्क डन फिक्स होता है वन। या हम हर चीज फ्रैक्शन में करते हैं और यहाँ टोटल वर्क डन फिक्स होता है वन, एक पूरा काम, एक पूरा काम मतलब क्या वन। तो मुझे बताओ गाइज, ए अकेला अगर दस दिन में पूरा काम करता है तो उसका एक दिन का काम कितना? और पता है वो कैसे निकालना होता है? सिंपल, उसके जो भी टोटल डेज होता है ना उसका रेसिप्रोकल। मैं आपको ये प्रूव करके दिखाता हूँ पहले तो, ठीक है। मुझे बताओ अगर दस दिन में ए पूरा काम कर रहा है, मैंने अभी आपसे कहा कि ये स्टैंडर्ड अप्रोच में हम पूरा काम मतलब क्या मानते हैं, वन, वन। तो दस दिन में मैं बात कर रहा हूं ए की, दस दिन में ए पूरा एक काम कर रहा है तो एक दिन में कितना, एक दिन में कितना, दस दिन में एक पूरा काम तो एक दिन में कितना, यूनिटरी मेथड, प्रपोर्शन है ना, ये इतना तो वो कितना, तो दस दिन में वो एक पूरा काम कर रहा है तो एक दिन में कितना काम करेगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ten into x ten x and one into one, ये डेज डेज तो छोड़ो, ten into x ten x, one into one one, तो एक्स कितना हो गया वन बाई टेन। और ये एक्स मतलब ही क्या था हमारा, ए का एक दिन का काम, ए का एक दिन का काम। तो गाइस पता है ए का एक दिन का काम कैसे रिप्रेजेंट होता है, वन बाय ए। सिंपल देखो वन बाय टेन आया ना, मतलब ही वन बाय ए। अगर याद रखो ये एकदम घिसा पिटा है, रैंडम अप्रोच में तो भी आपको अलग अलग एजम्पशन के हिसाब से आपकी चीजें अलग अलग आएगी, लेकिन फाइनल आंसर सेम आएगा। स्टैंडर्ड में ये घिसा पिटा अप्रोच है। अगर ए अकेला, इसलिए मैंने कहा ना बहुत से स्टूडेंट्स को ऐसा होता है कि यार सर वहाँ बहुत सी चीजें हमें अपने हिसाब से देखनी है, थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो गया तो गए, ये एकदम बेस्ट है, घिसा पिटा अप्रोच है तो हम इससे जाएंगे। यहाँ थोड़ा सा क्या है ना कैलकुलेशन पार्ट ज़्यादा बढ़ जाता है, फ्रैक्शन में चीज़ें आ जाती है, लेकिन एक घिसा पिटा अप्रोच है, मतलब आपको चार तरीके से सोचने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ आपने देखा थर्टी यूनिट के लिए ए का पर डे अलग आया है ना, बी का पर डे का जो यूनिट है वो अलग आया, सिक्सटी यूनिट के लिए भी अलग अलग आया, वहाँ फाइनल आंसर भले ही सेम आया, ठीक है। तो यहाँ चीज़ें आपके अजम्पशन के हिसाब से बदलती जाएगी, लेकिन यहाँ ऐसा कुछ नहीं गाइस। यहाँ अगर ए अकेला दस दिन में पूरा काम कर रहा है तो उसका एक दिन का काम पता है क्या होगा, one by ten, that's it. और वो मैंने आपको प्रूव करके भी दिखाया कि दस दिन में एक काम, तो एक दिन का निकालना है हमें, तो एक दिन में कितना, तो क्रॉस मल्टीप्लाई किया वो आया वन बाई टेन। उसी को हम बोलेंगे ए का एक दिन का काम वन बाय ए। बी का एक दिन का काम क्या हो जाएगा फिर, वो भी हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, वन बाई बी, ठीक है, तो वो हो जाएगा वन बाई फिफ्टीन। और पता है अब यहाँ पे हम एक इक्वेशन में आपके सामने लिख रहा हूँ, this is the standard equation. जब आप ये मेथड यूज करोगे, ए का एक दिन का काम वन बाय ए जिसको हम बोलते हैं प्लस बी का एक दिन का काम, हमें बोला है ना क्वेश्चन ने टुगेदर दोनों मिलकर कितने दिन लेंगे, इसलिए हमने प्लस किया, पहले ही प्लस कर दिया कि भाई ये हुआ दोनों का मिलकर एक दिन का काम, ये ए का एक दिन का, ये बी का एक दिन का है, दोनों को ऐड करने से हमें क्या मिलेगा, दोनों का मिलकर एक दिन का काम। तो दोनों मिलकर एक दिन इतना काम करते हैं, ये ब्रैकेट मतलब क्या, दोनों का मिलकर एक दिन का काम। इस तरह वो एक्स डेज तक डटे रहे तब काम पूरा, एक्स डेज तक डटे रहे तब काम पूरा। ये है वो स्टैंडर्ड इक्वेशन जो अगर आप सेकंड मेथड लोगे तो हर बारी यही करना होगा। ज्यादा से ज्यादा आप क्या कर सकते हो, एक्स आपको निकालना है, वन बाय ए मालूम है, ए का एक दिन का काम कितना है वन बाय टेन, बी का एक दिन का काम कितना है वन बाय फिफ्टीन, और एक्स आपको निकालना है ना, ये तो बोला है ना कितने दिन तक वो दोनों डटे रहेंगे तब काम पूरा। काम पूरा यानी वन होता है हमारा स्टैंडर्ड अप्रोच में, ए का एक दिन का काम प्लस बी का एक दिन का काम, ये हुआ दोनों का मिलकर एक दिन का काम, एक्स डेज तक डटे रहे, वही तो पूछा है कितने दिन तक डटे रहेंगे, हमने मान लिया एक्स डेज, तो ये एक दिन का काम इंटू एक्स डेज तक लगातार करते रहे तब काम पूरा हुआ, इज इक्वल टू वन। तो अब ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकते हो इसमें, one by A plus one by B is equal to one by X कर सकते हो, क्योंकि ये एक्स जो यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है उधर जाके डिवाइड ही कर लेगा, और यही आपको निकालना है। तो आप ये इक्वेशन बोलो चाहे ये इक्वेशन बोलो, ये होगा स्टैंडर्ड अप्रोच का हार्ट ऑफ द टॉपिक, ये इक्वेशन आपको लेना होगा, ठीक है। रैंडम अप्रोच से जाओगे तो आपने देखा टोटल वर्क डन कुछ भी यूनिट्स में एज्यूम कर लो, फिर ए का एक दिन का यूनिट बी का एक दिन का यूनिट मिलेगा, दोनों का मिलकर मिल जाएगा, तो एक दिन में इतना तो उतना काम करने के लिए कितना, दैट्स इट। यहाँ पर देख लो ए का एक दिन का प्लस बी का एक दिन का, दोनों का मिलकर एक दिन, और इसको हम सिंबॉलिकली वन बाय ए बोलते हैं, वन बाय बी बोलते हैं, जो भी डेज है उसका रेसिप्रोकल ले लो, ए का एक दिन का काम मिला, डेज है उसका रेसिप्रोकल ले लो, बी का एक दिन का काम मिला, एक्स डेज तक डटे रहे जिसको हमने उधर ले लिया, तब काम पूरा हुआ, तो वन बाय एक्स हो गया वो। और एक्स निकालना है, अब देख लो गाइस आंसर सेम आता है कि नहीं, तो एक्स इधर गया वन बाय एक्स। अब यहाँ पर भी देखो कॉमन मल्टीपल, मतलब आप कॉमन मल्टीपल से तो बचने नहीं वाले हो, वो चीज़ आपको पिछले मेथड में भी लगी और यहाँ पर भी लगने वाली है। तो पिछले मेथड में स्टार्ट में लगती है, अजम्पशन के लिए लगती है, यहाँ कैलकुलेशन के लिए लगती है। तो यहाँ एक तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई करो, क्रॉस एडिशन करते थे ना हम स्कूल में, या फिर कॉमन मल्टीपल। तो टेन और फिफ्टीन का कॉमन मल्टीपल थर्टी, आपने रेशो टॉपिक में सीखा है कि आप किसी भी रेशो को सेम कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो ये रेशो ही हुआ ना वन बाय टेन। तो नीचे थर्टी लाने के लिए मैं थ्री थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, एकदम बेसिक से बता रहा हूँ, किसी किसी के लिए थोड़ा सा बहुत ही स्लो हो रहा होगा, लेकिन गाइज थोड़ा बने रहो बस अगले पाँच मिनट और, फिर आप देखना क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे। तो यहाँ थ्री थ्री से मल्टीप्लाई किया और यहाँ टू टू से मल्टीप्लाई किया।
ठीक है, is equal to one by x. अब ये क्या हुआ, फाइव। अब डिनोमिनेटर सेम है ना, तो न्यूमरेटर को हम ऐड कर सकते हैं, five by thirty is one by x. तो फाइव ने थर्टी को डिवाइड कर दिया, कितना हो गया, वन बाय सिक्स, है ना, फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव सिक्स ज़ार थर्टी। तो गाइज वन बाय एक्स अगर वन बाय सिक्स है तो taking reciprocal on both side, इसका रेसिप्रोकल हो गया एक्स और इसका रेसिप्रोकल कितना हो गया सिक्स। देखो सेम आंसर आया। Together how many days will be required. तो रैंडम अप्रोच में भी कितना आया था, रैंडम अप्रोच में भी अलग अलग अजम्पशन के बाद भी आपने देखा कितना आया था, सिक्स सिक्स, है ना। और स्टैंडर्ड अप्रोच में भी कितना आ रहा है दोस्तों, स्टैंडर्ड अप्रोच में भी आ रहा है सिक्स। ए का एक दिन का प्लस बी का एक दिन का, ये दोनों का मिलाकर एक दिन का, सिक्स डेज तक डटे रहे तब काम पूरा हुआ। और यही पूछा था कि दोनों मिलकर कितने डेज तक डटे रहे तब काम पूरा, तो एक्स आया सिक्स। एट मैक्स मैंने कहा आप ये एक्स इधर भी डायरेक्ट लेकर इस तरह भी लिख सकते हो। तो गाइस बस ये दो अप्रोच समझ जाओ, आप देखो बड़े से बड़ा क्वेश्चन हम इतने आसानी से सॉल्व कर लेंगे। आगे और भी कंसेप्ट है जो हम सेकंड सेशन की बात कर रहे हैं, ठीक है, वो वहां देखेंगे। फिलहाल आज के सेशन जो है ना वो इन दो टॉपिक कंसेप्ट पर पूरी तरह हो जाएगा। और सबसे बेस्ट रैंडम अप्रोच है, लेकिन बहुत से स्टूडेंट, मैं बोलूंगा ना सौ में से सत्तर स्टूडेंट को ऐसा होता है कि सर उसमें बहुत चीज़ें अजम्पशन थोड़ा सा गलत गया या थोड़ा भी उन्नीस बीस हो गया तो गए। हमें ये अच्छा है, एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे, सेम घिसी पिटी स्टेप है, याद हो जाएगी। यार ये आपका लुकआउट है, मतलब आप किस में बेस्ट हो वो आपको देखना है। मैंने अपनी तरफ से दोनों बताया, मैं आपको ये भी बता रहा हूँ कि मैं पर्सनली इसको इंसिस्ट करता, लेकिन स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो इसमें तो फिर ये जाओ, गलत करने से बेटर कुछ तो अच्छा ही करो, भले ही दो सेकंड बीस सेकंड ज्यादा लगे। क्लियर है गाइज? सिंपल है। और एक एग्जांपल देखते हैं दोस्तों, और एक एग्जांपल देखते हैं। मान लो ए नाम का वर्कर है जो टेन डेज लेता है, आप दोनों से देखेंगे, बी नाम का वर्कर ट्वेंटी डेज लेता है, सी नाम का वर्कर थर्टी डेज लेता है, ठीक है। तो यार क्वेश्चन बोल रहा है ये ए अकेला, हाँ कोई तो एक प्रोडक्ट बनाना है, उतने प्रोडक्ट कितना तो भी वर्क डन है, उतने वर्क डन के प्रोडक्ट बनाने के लिए वो टेन डेज लेता है। बी अकेला उतने ही वर्क डन के लिए ट्वेंटी डेज इंडिविजुअली और सी थर्टी डेज इंडिविजुअली, इंडिविजुअल दिया है। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, अगर तीनों साथ में जुड़ जाए तो how many days will be required. तो गाइज यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, टोटल वर्क डन ऐसी एज्यूम कर लो जो इन डेज का कॉमन मल्टीपल है। तो मुझे बताओ टेन ट्वेंटी थर्टी का कॉमन मल्टीपल कौन हुआ, सिक्सटी। टोटल वर्क डन हम ले लेते हैं सिक्सटी यूनिट, इतने बनाना है। तो मुझे बताओ ए का एक दिन का कितना होगा, अगर वो अकेला दस दिन में साठ यूनिट बनाता है तो एक दिन में कितना बनाएगा, सिक्स यूनिट्स। क्या करना है आपको, कॉमन सेंस। साठ यूनिट अगर वो दस दिन में बना रहा है, पूरा काम वो दस दिन में कर रहा है, क्वेश्चन ने ये बोला, हमने पूरा काम क्या मान लिया रैंडम अप्रोच में सिक्सटी डेज, तो साठ, सॉरी सिक्सटी यूनिट्स, तो सिक्सटी यूनिट अगर वो दस दिन में बना रहा है तो एक दिन में कितना, sixty upon ten, six unit. B एक दिन में कितना बनाएगा, sixty upon twenty, three unit.
कॉमन सेंस है ना, हर दिन तीन तीन बनाएगा तब जाके थ्री इंटू ट्वेंटी साठ यूनिट होंगे। हर दिन ए छः छः बनाएगा तो सिक्स इंटू टेन साठ यूनिट होंगे। और सी का कितना गाइस, हर दिन, अब देखो तीस दिन ले रहा है वो सिक्सटी के लिए, तो हर दिन कितना बना रहा है टू टू यूनिट्स, तब जाके टू इंटू थर्टी सिक्सटी हुआ। यानी तीनों मिलाकर कितने हो गए इलेवन यूनिट, तीनों मिलाकर इलेवन यूनिट एक दिन में। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि टोटल वर्क डन, तो यार ग्यारह यूनिट्स के लिए उन्होंने एक दिन लिया, तो सिक्सटी यूनिट्स के लिए, सिक्सटी यूनिट्स के लिए वो कितना दिन लेंगे? हमने क्या कर लिया, यूनिटरी मेथड, ये इतना तो वो कितना, ग्यारह यूनिट, छः प्लस तीन प्लस दो, ये क्या हुआ पर डे, ये ए का एक दिन का, बी का एक दिन का, सी का एक दिन का, तो तीना, तीनों का मिलाकर पर डे कितना हुआ? वैसे हैंडराइटिंग थोड़ा बहुत इधर उधर हो रहा है, लेकिन मेरे शब्दों पे, वर्ड्स पे ध्यान दो। तो तीनों का मिलाकर कितना हुआ इलेवन यूनिट्स पर डे, तो इलेवन यूनिट्स एक दिन में पर डे, तो हमें बनाना कितना है सिक्सटी यूनिट के लिए कितना दिन, खत्म। ग्यारह यूनिट के लिए एक दिन, तो साठ के लिए कितना, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ये यूनिट यूनिट डे डे छोड़ो, eleven into x, eleven x, sixty into one sixty, तो एक्स कितना हुआ sixty by eleven days, sixty by eleven days, या फिर आप इसको बोल सकते हो five point four five four five four five days, है ना, मतलब पांच दिन पूरा और छठे दिन का थोड़ा हिस्सा, यानी छह दिन पूरे नहीं, five days complete, point four five days, मतलब six days almost half, half से कम, ऑलमोस्ट हाफ, खत्म गाइस। अब ये हुआ आपका stand, random approach. Standard approach में आप क्या करते थे, ए का एक दिन का काम वन बाई टेन, बी का एक दिन का काम वन बाई ट्वेंटी, सी का एक दिन का काम वन बाई थर्टी। ये ब्रैकेट मतलब क्या, तीनों का मिलकर एक दिन का काम, एक्स डेज तक डटे रहे तब काम पूरा। ये चाहे तो एक्स यहाँ से उठा के आप यहाँ रख सकते हो और यही आपको निकालना है। तो टेन ट्वेंटी थर्टी का कॉमन मल्टीपल कौन है, सिक्सटी। तो सिक्सटी लाने के लिए यहाँ सिक्स सिक्स से मल्टीप्लाई कर लो, यहाँ थ्री थ्री से मल्टीप्लाई कर लो, यहाँ टू टू से मल्टीप्लाई कर लो, तो तीनों जगह सिक्सटी आ जाएगा जो हमने कॉमन ले लिया। तो गाइस अब ये कितना हुआ इलेवन बाई सिक्सटी, तीनों का एडिशन is one by x. तो मुझे बताओ taking reciprocal on both side, x का वन बाई एक्स का reciprocal x, eleven by sixty का सिक्सटी बाई इलेवन, क्या सेम आंसर आया? यस। रैंडम अप्रोच या स्टैंडर्ड अप्रोच, मर्जी आपकी, मर्जी आपकी। अब क्वेश्चन हम करना स्टार्ट करने वाले हैं, तो बने रहो दोस्तों। और बिल्कुल पाइप्स एंड सिस्टम भी आप देखोगे कोई अलग नहीं है, सिर्फ एक हल्की सी चीज वहां बदलेगी, वो मैं आपको बताऊंगा। बट पहले हम basics of time and work सीख चुके हैं, तो उसके क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। कम ऑन दोस्तों। तो A can do the piece of work in twenty days, B can do, अब आपकी मर्जी, आप चाहे तो एक काम करो, मैं यहाँ रैंडम अप्रोच से कर रहा हूँ, आप घर पे स्टैंडर्ड अप्रोच ट्राई कर लेना, या कोई क्वेश्चन अगर मैं स्टैंडर्ड अप्रोच से कर रहा हूँ, आप रैंडम अप्रोच ट्राई कर लेना, ठीक है। पहला क्वेश्चन इसलिए मैं दोनों करके दिखा रहा हूँ इसमें, सेकंड क्वेश्चन ऑनवर्ड हम एक ही कंसेप्ट से जाएंगे।
तो A can do the piece of work in twenty days, A अकेला बीस दिन में कर रहा है and B can do in fifteen days. तो गाइस दोनों का कॉमन मल्टीपल कौन है? सिक्सटी। तो मैं यहाँ टोटल वर्क डन मान लेता हूँ सिक्सटी यूनिट्स, साठ यूनिट। तो ए का एक दिन का काम कितना हुआ? साठ यूनिट हमें बनाने हैं दोस्तों, हाँ इतना काम हमें करना है। और ये काम ए अकेला ट्वेंटी डेज में करता है, बी अकेला फिफ्टीन डेज में करता है। तो ए का एक दिन का काम कितना? Sixty upon twenty, three units. बीस दिन लेता है, यानी हर दिन तीन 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 बनाता है, तब जाके सिक्सटी यूनिट हुए। बी का एक दिन का काम कितना? Sixty upon fifteen, four units. समझ रहे हो? पंद्रह दिन में तब होगा ना जब हर दिन चार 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 बनाएगा। तो दोनों का मिलाकर कितना? सेवन। तो गाइज ये सेवन क्या है? दोनों का मिलाकर यूनिट्स पर डे है ना, दोनों का मिलाकर यूनिट्स पर डे। तो दोस्तों सिंपल है, अगर वो सेवन यूनिट्स बना रहा है पर डे में, एक दिन में, यानी सेवन यूनिट्स के लिए वो एक दिन ले रहा है, तो गाइज हमने टोटल वर्क डन कितना एज्यूम किया है? सिक्सटी यूनिट। उसके लिए कितना दिन लगेगा? क्वेश्चन ने यही पूछा है ना मैं, how long will he will they take if work together, भाईचारा दोनों साथ में काम करें तो कितना डेज लगेगा। तो दोस्तों again day day unit unit, ये जस्ट आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए लिखा, ये लिखने की जरूरत नहीं है। सेवन यूनिट एक दिन में तो साठ यूनिट के लिए कितना दिन, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, seven x is equal to sixty, तो एक्स कितना मिल गया? सिक्सटी बाय सेवन। देख लो कहाँ मैच हो रहा है, sixty by seven, sixty by seven, sixty by seven. अच्छा ये सॉरी ये ऑप्शन बी है ना, सिर्फ इतना प्रॉब्लम। देखो हमारा आंसर फ्रैक्शन फॉर्म में आया है, उसने होल फ्रैक्शन फॉर्म में दिया, बट यार ये तो अब हम स्कूल में सीखे हैं, किसी भी होल फ्रैक्शन फॉर्म को फ्रैक्शन फॉर्म में कैसे करते हैं ये हम स्कूल में सीखे हैं ना। ए इंटू सी, ये जो इंटीजर है जनरली ये A whole fraction B by C क्या होता है, A plus B by C होता है ना, यानी यहाँ क्रॉस एडिशन यूज होता है। इसका मतलब क्या होता है, A plus B, A and B by C, तो A and B by C यानी A plus B by C, तो यह cross addition A into C plus, यहाँ कुछ नहीं मतलब वन होता है तो बी हम इसलिए डायरेक्ट ऐड करते हैं अपॉन सी, बराबर। तो ये होल फ्रैक्शन फॉर्म को फ्रैक्शन फॉर्म में कन्वर्ट करने का तरीका। सो गाइस देख लो, अगर मैं ये ले लूँ eight whole fraction four by seven, तो सबसे पहले eight into seven fifty six plus ये न्यूमरेटर है ना, प्लस बी यानी numerator four upon seven, sixty by seven is the answer. Fifty six plus four sixty by seven. Clear है गाइस? हमने कहाँ से किया? रैंडम अप्रोच से। अगर आपको इसको सिस्टम रैंडम अप्रोच समझ में आया साठ यूनिट, हाँ अगर आप में से कोई वन ट्वेंटी यूनिट भी एज्यूम करता कोई टेंशन नहीं आता गाइस। ये थ्री के जगह सिक्स हो जाते, ये फोर के जगह एट हो जाते, ये सेवन के जगह फोर्टीन हो जाते। तो लास्ट में हम क्या बोल रहे थे, फोर्टीन यूनिट एक दिन में, तो एक सौ बीस यूनिट कितने दिन में, घूम फिर कर डिवाइड होकर बात यही बनती सिक्सटी बाय सेवन करके देखना।
और जो किससे मैच हो रहा है इससे। अब ये whole fraction to fraction form कैसे कन्वर्ट करता है, I don't think ये बताने की जरूरत है, फिर भी मैंने बताया। डन। चलो अब देख लो। हाँ, इसी को अगर हम आपके लिए एक क्वेश्चन, हम जैसे मैंने कहा था कि इसको मैं रैंडम अप्रोच से तो कर लिया, आप स्टैंडर्ड से भी करता हूँ। तो ए का एक दिन का काम वन बाई ट्वेंटी, बी अकेला पंद्रह दिन में, उसका एक दिन का काम one by fifteen, X days तक डटे रहे तब जाके काम पूरा हुआ। काम पूरा यानी क्या, वन, और एक्स उधर जाके डिवाइड हो गया। अगेन कॉमन मल्टीपल सिक्सटी है दोनों का, तो या थ्री थ्री से मल्टीप्लाई कर लो या फोर फोर से कर लो, तो ये कितना हुआ seven by sixty, taking reciprocal on both side, तो वन बाई एक्स का एक्स हो गया और ये सिक्सटी बाई सेवन हो गया। चमका क्या भाई, चमका एकदम इजी दोस्तों, आ जाओ फटाफट। अब बोल रहा है इन अ प्रीवियस क्वेश्चन, यानी पिछले क्वेश्चन को ध्यान में लेना है। ए का बीस दिन, बी का पंद्रह दिन, ये याद रखना है। ए अकेला ट्वेंटी डेज किसी काम के लिए, बी अकेला फिफ्टीन डेज उसी काम के लिए, और अब सी नाम का वर्कर भी जुड़ गया है who can finish the same work in twenty five days. C नाम का वर्कर, तीन worker, तो then how long will they take to complete the work. भाई हमें ये तो पता था कि इनका कॉमन मल्टीपल कितना था, सिक्सटी यूनिट। मैंने कहा है कि जनरली ऐसे टाइम पे टोटल वर्क डन क्या लो, जो तीनों का कॉमन मल्टीपल है। दो थे तो दो का लिया, अब तीन है, तो इनका तो सिक्सटी यूनिट सही है गाइस, लेकिन व्हाट अबाउट ट्वेंटी फाइव? क्या ट्वेंटी फाइव डिवाइड करता है सिक्सटी को? करता है, लेकिन ये इंटीजर में नहीं होता है ना, मतलब डिविजिबल नहीं है कंप्लीटली। तो यार ऐसा यूनिट लो ना जो ट्वेंटी फाइव से भी डिवाइड हो जाए। इतना तो पक्का है कि इन दोनों को सेटिस्फाई कौन करेगा, सिक्सटी या सिक्सटी का मल्टीपल, जैसे वन ट्वेंटी, वन एटी। बस अब आप देखो कि सिक्सटी तो भाई ट्वेंटी फाइव से डिवाइड नहीं हो रहा है, ठीक है, सिक्सटी ट्वेंटी फाइव से डिवाइड नहीं हो रहा है, लेकिन सिक्सटी का ऐसा कौन सा मल्टीपल है जो ट्वेंटी फाइव से डिवाइड हो रहा है, सिक्सटी नो। अब उसके लिए अगेन ट्वेंटी फाइव का टेबल याद होना जरूरी है। सिक्सटी नो, वन ट्वेंटी नो, वन एटी नो, है ना। ट्वेंटी फाइव के टेबल में सिक्सटी, वन ट्वेंटी, वन एटी, टू फोर्टी नहीं आते, थ्री हंड्रेड, यस थ्री हंड्रेड। तो गाइज यहाँ पे मैं टोटल वर्क डन ले लेता हूँ थ्री हंड्रेड यूनिट, मन में सॉल्व हो जाएगा आफ्टर सर्टन प्रैक्टिस, कुछ लेवल के प्रैक्टिस के बाद ये सारे क्वेश्चन मन ही मन सॉल्व हो जाते हैं, पेन पेपर की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन प्रैक्टिस के बाद, ठीक है। तो ए अगर यार तीन सौ यूनिट बनाने हैं, वो बीस दिन लेता है अकेला, तो एक दिन में कितने बन जाएंगे, फिफ्टीन यूनिट। बी पंद्रह दिन लेता है तीन सौ यूनिट के लिए, तो एक दिन में कितने बन जाएंगे, ट्वेंटी यूनिट। समझ रहे हो ना कैसे निकाल रहे हो, ये निकाला आपने थ्री हंड्रेड और अकेला बीस दिन में करता है, तो ये आया फिफ्टीन। ये कैसे निकाले, ये थ्री हंड्रेड यूनिट बनाने हैं किसको, बी को, वो अकेला पंद्रह दिन लेता है, तो अकेला अगर पंद्रह दिन लेता है तीन सौ यूनिट के लिए, तो हर दिन कितना बना रहा है, बीस बीस बीस, समझ रहे हो। तो इस तरह से हम बना रहे हैं।
तो ए का निकल गया, बी का निकल गया, सी का निकल गया, सी का निकाल लो। अगेन 300 यूनिट 25 दिन में, यानी एक दिन में कितना, 12 यूनिट्स। तो गाइज ये हो गया यूनिट्स पर डे। तो मुझे बताओ तीनों मिलकर एक दिन में कितना बना रहे हैं, 47 यूनिट्स पर डे। तो यार 47 यूनिट एक दिन में हमें बनाने कितने हैं, 300 यूनिट कितने दिन में खत्म। 47 यूनिट के लिए एक दिन, 300 यूनिट के लिए कितना दिन, खत्म। 47 x is equal to 300, तो x कितना, 300 बाय 47। कौन से ऑप्शन से मैच हो रहा है भाई? पूरे ऑप्शन में देखो डिनोमिनेटर 47 सिर्फ ए है। पिछले एग्जाम्पल में भी वही था कि हमारा आंसर फ्रैक्शन फॉर्म में आया था, ऑप्शन होल फ्रैक्शन फॉर्म में थे, लेकिन यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर 7 हर जगह था, इसलिए हमें क्रॉस चेक करना पड़ा कि भाई 60 बाय 7 कहाँ पे आ रहा है। 8 into seven fifty six plus four sixty by seven पे हमने टिक किया था। और एक चीज याद रखो गाइस, होल फ्रैक्शन फॉर्म हो या फ्रैक्शन फॉर्म हो, डिनोमिनेटर दोनों का सेम होता है। आप A whole fraction B by C लो या इसको कन्वर्ट करके A into C plus B upon C लो, डिनोमिनेटर दोनों में सेम होता है, होल फ्रैक्शन या फ्रैक्शन। देखो यहाँ पर भी यहाँ डिनोमिनेटर 7 था, यहाँ भी 7, तो उसी तरह गाइस यहाँ डिनोमिनेटर 47 आया, पूरे ऑप्शन में डिनोमिनेटर 47 सिर्फ ए है, तो A is the answer. Cross check भी करने की जरूरत नहीं, करना है तो कर लो। अगर आप सिक्स एटीन बाय फोर्टी सेवन को करो तो सिक्स इंटू फोर्टी सेवन होता है two eighty two plus eighteen add कर लो, ये कितना हुआ तीन सौ अपॉन फोर्टी सेवन, एग्जैक्ट मैच हुआ, चमका। ठीक है, तो गाइज आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इसको हम थोड़ा अपने स्टाइल से करेंगे, मतलब रैंडम चाहे तो रैंडम है ना। A and B can complete the work in 4 days and 12 days, यानी ए का अकेले का 4 डेज दे दिया, बी का 12 days. If they work on alternate days, इस बार ध्यान रखो, अब तक हमने जो दो क्वेश्चन किए गाइज, या मैंने जो आपको इंट्रोडक्शन में बताया, उसमें हम क्या कर रहे थे, ए का अकेले का इतना दिन, बी का अकेले का इतना दिन, दोनों टुगेदर टुगेदर साइमल्टेनियसली टुगेदर साथ में काम करे तो कितना दिन। इस बार ए और बी साथ में काम कर रहे गाइस, लेकिन साइमल्टेनियसली नहीं, ऑल्टरनेटिवली। मतलब पहले दिन ए काम करेगा, दूसरे दिन बी, वापिस फिर ए बी ए बी। पूरा काम ए कर रहा है नहीं, पूरा काम बी कर रहा है नहीं, कर दोनों ही रहे हैं। लेकिन अब तक के क्वेश्चन में दोनों साथ में, पहले दिन भी दोनों थे, दूसरे दिन भी दोनों थे, थर्ड भी दोनों थे। लेकिन यहाँ देखो क्वेश्चन ने क्या बोला है, नजर हटी दुर्घटना घटी, सतर्क रहो, सुरक्षित रहो और देखते रहो हमारे लेक्चर्स। तो गाइस सिंपल सी बात है, they work on alternate days. अगर इस वर्ड को आप इग्नोर कर दोगे ना तो कितना बड़ा एक्सीडेंट हो सकता है, मैं बता रहा हूँ, ध्यान देना। ए अकेला 4 दिन, बी अकेला 12 डेज, तो मुझे बताओ 4 days and 12 days, common multiple कौन हुआ, 12 खुद, 12 खुद कॉमन मल्टीपल है, चाहे तो 24 ले लो, चाहे तो 48 ले लो, आपको पता है रैंडम अप्रोच में कुछ भी ले लो, सिर्फ बनती कोशिश मल्टीपल लो तो चीज़ें आसान हो जाती है। तो मैं ले लेता हूँ 12 यूनिट्स ऑफ वर्क हमें करना है, this is our total work done. तो ए का एक दिन का काम कितना, अगर वो 4 दिन लेता है तो 12 यूनिट बनाने के लिए वो हर दिन कितना करेगा, 30 यूनिट्स।
फोर डेज लेता है बारह यूनिट बनाने के लिए, तो एक दिन में थ्री यूनिट्स, एंड बी तो भाई बारह दिन लेता है बारह यूनिट के लिए, तो बच्चा भी बता देगा बारह दिन बारह यूनिट के लिए, तो हर दिन कितना वन यूनिट, तो दोनों मिलाकर कितने हुए गाइस, फोर यूनिट्स। बट गाइस क्या ये फोर यूनिट एक दिन में बन रहे हैं? नहीं, क्योंकि यहाँ पे काम साइमल्टेनियस, ये दो वर्ड को समझो, साइमल्टेनियसली ऑल्टरनेटिवली। साइमल्टेनियसली मतलब क्या, दोनों पहले दिन से साथ में आखिरी तक। ऑल्टरनेटिवली मतलब क्या, पहले पहला बंदा फिर दूसरा, दूसरे दिन सेकंड, फिर वापिस third day first, fourth day second, alternatively, अकेले अकेले ही कर रहे हैं, अलग अलग दिन। तो गाइस अगर चार यूनिट वो बना रहे हैं तो क्या ये एक दिन में बन रहे हैं? नहीं, पहले दिन ए आया उसने तीन यूनिट बनाए, दूसरे दिन बी आया उसने एक यूनिट बनाए, यानी कि ये चार यूनिट्स जो बने हैं ना दोस्तों, ये दो दिन में बने हैं। तो हमारा टोटल वर्क डन है ट्वेल्व यूनिट्स, उसके लिए कितना टाइम लगेगा? तो देख लो अब यूनिट यूनिट डेज डेज छोड़ दो, तो four into x four x, twelve into two twenty four. So guys x कितना आया, ट्वेंटी फोर को फोर ने डिवाइड किया सिक्स, ट्वेंटी फोर अपॉन फोर कितना आया सिक्स। तो आंसर क्या बनता है सिक्स। लेकिन अब सुनना, वो स्टूडेंट, वो होनहार स्टूडेंट जो इस वर्ड को इग्नोर कर देते हैं, बिल्कुल उस तरह इग्नोर करते हैं जैसे कि आपको आपका क्रश इग्नोर करता है, ठीक है, उसी तरह जो आप अगर इसको इग्नोर कर दो ऑल्टरनेट वर्ड को, तो पता है आपका आंसर क्या आएगा। आप सोचोगे ए अकेला एक दिन में थ्री यूनिट, बी एक यूनिट, यानी दोनों मिलाकर कितना फोर यूनिट्स। सो दोनों मिलाकर अगर चार यूनिट बना रहे एक दिन में, क्योंकि ऑल्टरनेट वर्ड तो हमने पढ़ा ही नहीं ना, तो एक दिन में दोनों मिलाकर चार यूनिट बना रहे तो बारह यूनिट के लिए कितना लगेगा थ्री। और देखो उसकी गद्दारी क्वेश्चन की, उसने थ्री भी दे रखा है और मेजॉरिटी स्टूडेंट इस पर टिक कर देंगे, खुश होंगे, वाह आंसर मैच हुआ, एग्जाम के बाहर आकर कितना इजी पेपर था यार, लेकिन रिजल्ट कुछ अलग ही आएगा, क्योंकि भाई समझ गए हो ना कहाँ गलती हुई। तो दोस्तों सिंपल है, अलर्ट रहो, क्वेश्चन पढ़ते समय एक एक वर्ड को पढ़ते समय अलर्ट रहो। तो इस बार वो साइमल्टेनियसली दोनों टुगेदर ही कर रहे हैं, लेकिन साइमल्टेनियसली नहीं, ऑल्टरनेटिवली। पहले दिन ए आके तीन यूनिट बना दिया, फिर दूसरे दिन बी आके एक यूनिट बनाया, तो दोनों का मिलाकर चार यूनिट दो दिन में, एक दिन नहीं दो दिन, बस फिर वही चार यूनिट के लिए दो दिन लगे, तो टोटल वर्क डन कितना माना है हमने ट्वेल्व यूनिट के लिए कितना, खत्म, वो आ गया six days, six is the answer. Come on guys, Nishu and Archana can do the piece of work in ten days. अब इस बार देखो क्वेश्चन ने अब तक ए का अलग देता था, बी का अलग देता था, सी का अलग देता था, टुगेदर पूछता था। इस बार क्वेश्चन अब उल्टा भी खेल सकता है ना कभी कभार। उसने निशु और अर्चना टुगेदर कितना दिन लगता है वो दे दिया है टेन डेज, टुगेदर टेन डेज लगता है दे दिया है। Nishu alone can do in twelve days, Nishu का अकेली का भी दे दिया है ट्वेल्व डेज। तो बोला है how many days can Archana do it alone. भाई सिंपल है, मुझे बताओ अगेन मैंने कहा है ना जो डेज है उसका एक कॉमन मल्टीपल एज्यूम कर लो। सो टेन डेज एंड निशु का ट्वेल्व डेज, कॉमन मल्टीपल क्या सिक्सटी मान ले, तो टोटल वर्क डन हम मान लेते सिक्सटी यूनिट्स।
तो मुझे बताओ, Nishu alone takes twelve days, तो निशु अकेली एक दिन में कितना बना लेगी? साठ यूनिट बनाने के लिए बारह दिन ले रही है, तो अकेली फाइव यूनिट्स, अकेली कितना बना लेगी? Five units. Now Nishu and Archana together, together कितना, देखो they together take ten days, तो साठ यूनिट के लिए दस दिन ले रही है, तो हर दिन कितना बना रही है? सिक्स यूनिट्स। भाई मुझे बताओ, निशु और अर्चना छह यूनिट टुगेदर बना रही है, उसमें से निशु अकेली पांच बना रही है ना। बात समझ में आ रही है? क्वेश्चन ने बोला कि भाई जो टोटल काम है वो निशु अकेली बारह दिन में कर रही है और दोनों टुगेदर दस दिन में। ऑफकोर्स टुगेदर होने के बाद थोड़ा दिन तो कम होगा, थोड़ा बहुत तो अर्चना हाथ बटाएगी। तो गाइज अकेली निशु बारह दिन में कर रही थी, दोनों मिलाकर दस दिन हमने मान लिया दस और बारह का टोटल कॉमन मल्टीपल सिक्सटी होता है, तो सिक्सटी यूनिट्स ऑफ वर्क हमें करना है, रैंडम अप्रोच। तो सिक्सटी यूनिट ऑफ वर्क निशु और अर्चना कितने दिन में करेगी? क्योंकि अगर वो सिक्सटी यूनिट दस दिन में कर रही है, सिक्सटी यूनिट वो दस दिन में कर रही है, क्वेश्चन ने बोला है, तो एक दिन में दोनों मिलकर कितना यूनिट्स बनाएंगी? सिक्स यूनिट्स बनाएंगी दोनों मिलकर। और निशु अकेली वही काम बारह दिन में करती तो उसने कितने बना लिए? पांच यूनिट। तो गाइज ये दोनों मिलकर जो छह यूनिट बना रहे उसमें से निशु अकेली पांच यूनिट बना रही है ना, तो अर्चना कितनी बनाएगी? बच्चा भी बता देगा एक यूनिट सर। तब जाके दोनों का एडिशन ऐसे ही कर रहे थे ना अब तक के क्वेश्चन में, ए का फिर बी का फिर सी का और ऐड करके टुगेदर। तो इस बार क्वेश्चन की चालाकी क्या है, उसने हमें निशु का दे रखा है, टुगेदर दे रखा है, तो ये हमने निकाल लिया। निशु अकेली पांच यूनिट एक दिन में, निशु अर्चना दोनों मिलकर छह यूनिट एक दिन में, बट छह में से हमें पता है कि निशु के पांच है, तो अर्चना का कितना? एक यूनिट। तो गाइस क्वेश्चन बोल रहा है how many days will Archana take to do it alone. ये टोटल वर्क डन अगर उसको अकेली को करना है, अर्चना को अकेली को करना है, तो कितना टाइम लेगी? तो ये चीज हमें क्या बता रही है कि अर्चना एक यूनिट एक दिन में बनाती है। ये per day per day per day का हिसाब होता है ना, है ना, ये पर डे का हिसाब होता है हमारा। बारह दिन साठ यूनिट के लिए तो एक दिन में पाँच, दस दिन साठ यूनिट के लिए तो एक दिन में छः। तो अर्चना ने एक दिन में कितने बना लिए? छः में से पाँच निशु के, तो एक अर्चना का। तो एक यूनिट के लिए उसने एक दिन लिए, तो टोटल वर्क डन पूछा है क्वेश्चन है साठ यूनिट के लिए कितना। बच्चा भी बोल देगा कि सर एक यूनिट के लिए अगर एक दिन ले रही है तो साठ यूनिट्स के लिए साठ डेज ही लेगी ना, इसके लिए तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन की भी जरूरत नहीं। एक यूनिट के लिए एक दिन तो साठ यूनिट के लिए सिक्सटी। मैंने कहा ना जैसे जैसे प्रैक्टिस बढ़ती है ना, आप ऐसे क्वेश्चंस को ओरली करना स्टार्ट कर दोगे, जो बहुत से ओमेट की एक्चुअल वैरायटी है, cat के लिए भला ही फाउंडेशन है। ठीक है गाइज, तो सिंपल है। तो निशु अर्चना आपको दे दिया था, फिर निशु का अकेली का दिया था, आपने बस उल्टे तरीके से सोचा कि दोनों मिलकर छः एक दिन में, उसमें से निशु पाँच तो अर्चना एक, तो अर्चना एक यूनिट एक दिन में, तो टोटल वर्क डन कितना है? साठ यूनिट। तो एक यूनिट एक दिन में साठ यूनिट के लिए कितना? Sixty days guys, sixty days.
नेक्स्ट आ जाओ। Anju, Manju and Sanju together can reap a field in six days. Again तीनों का टुगेदर दिया है, अंजू फिलहाल नहीं पता, मंजू नहीं पता, संजू नहीं पता, टुगेदर दे दिया इन तीनों का सिक्स डेज। अब अंजू का बोला है Anju do it in ten days, बहुत बढ़िया, मंजू ट्वेंटी फोर डेज, तो how many days will Sanju alone take to reap the field? Same पिछली क्वेश्चन की तरह है, निशु अर्चना का जो था सिर्फ वहाँ दो थे या तीन है, ठीक है। तो गाइस सिंपल है, मुझे सबसे पहले तो देखो सिक्स डेज, टेन डेज और ट्वेंटी फोर डेज, इनका कॉमन मल्टीपल कौन है? सिक्स टेन ट्वेंटी फोर का कॉमन मल्टीपल है one twenty. Again table twenty four four five are one twenty है ना, six ten twenty four, twenty four सबसे बड़ा है, उसका टेबल दिमाग में लाओ, वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी ऐसा नंबर है जो इससे भी डिवाइड होता है, इससे भी हो रहा है, ठीक है। तो गाइज अगर मैं टोटल वर्क डन यहाँ मनी मन मान लूँ वन ट्वेंटी यूनिट बनाना, तो अंजू अकेली दस दिन में बना रही है, तो एक दिन में कितना बना लेंगी? ट्वेल्व यूनिट्स। एक दिन में कितना बना लेंगी? Twelve units. Then Manju twenty four days में बना रही है, एक सौ बीस यूनिट के लिए ट्वेंटी फोर, तो एक दिन में कितना डिवाइड कर लो, फाइव यूनिट्स, समझ रहे हो ना। यहाँ वन ट्वेंटी को टेन से डिवाइड किए ट्वेल्व आया, फिर वन ट्वेंटी को ट्वेंटी फोर से डिवाइड किए फाइव आया। संजू का पूछा है हमें, ठीक है, लेकिन टुगेदर कितना बोला है? सिक्स डेज, तो छह दिन में तीनों मिलकर बना रही है, तो मुझे बताओ एक सौ बीस यूनिट के लिए छह दिन अगर लग रहे हैं उनको तीनों को, तो एक दिन में तीनों मिलाकर कितना बना रही है? तो ट्वेंटी यूनिट्स। तो गाइस छह दिन में एक सौ बीस तभी बनेंगे जो हर दिन बीस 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 बनाएंगे, बट उस बीस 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 में से अंजू के बारह है, मंजू के पांच है, तो संजू के कितने हैं गाइस? थ्री यूनिट्स। टोटल वन ट्वेंटी लाना है ना, ये सेवनटीन हो गया, थ्री यूनिट्स। इसका मतलब संजू थ्री यूनिट्स बना रही है एक दिन में, तो एक सौ बीस यूनिट के लिए कितना? एक सौ बीस यूनिट के लिए कितना? थ्री यूनिट्स एक दिन में, तो एक सौ बीस यूनिट के लिए कितना? क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो गाइस, थ्री एक्स अगर वन ट्वेंटी है तो एक्स कितना? Forty days, one twenty upon three, forty days. समझ में आया क्या? मगज में आया क्या गाइस? बहुत इजी था। ए यानी अंजू ट्वेल्व यूनिट, मंजू फाइव यूनिट, संजू का नहीं पता था बट हमें टुगेदर पता था ट्वेंटी यूनिट। और वो कैसे निकाला? अगेन जो डेज दिए थे टुगेदर सिक्स, फिर अंजू अकेली दस, फिर मंजू अकेली ट्वेंटी फोर और संजू का पूछा था, तो तीनों डेज का जो कॉमन मल्टीपल वन ट्वेंटी के हिसाब से मैंने काम शुरू किया है ना। तो अंजू अगर दस दिन में बना रही है एक सौ बीस यूनिट, तो एक दिन के बारह हुए। मंजू चौबीस दिन में बना रही है तो एक दिन के पाँच हुए, और तीनों मिलाकर छह दिन में बना रही तो एक दिन के बीस हुए, यानी संजू के लिए कितना बचा? थ्री यूनिट्स। तो तीन यूनिट के लिए एक दिन, तो एक सौ बीस के लिए कितना? चालीस डेज। गाइज इसको अगर आप स्टैंडर्ड अप्रोच से भी देखना चाहो तो यार अंजू का एक दिन का काम कितना, वन बाय टेन, आपको मालूम है ना, जितना भी डेज दिया है उसका रेसिप्रोकल ले लो, एक दिन का काम मिलेगा। मंजू का एक दिन का काम कितना, वन बाय ट्वेंटी फोर। संजू का एक दिन का काम नहीं पता, हमें निकालना है तो वन बाय एस ले लो, ये एस है, हाँ ये जो फाइव जैसी चीज़ दिख रही है आपको वो एस है, <laughs> ठीक है। तो ऐसे ही करते हैं ना, तो ये हुआ तीनों का टुगेदर वाला, और एक्स डेज तक डटे रहे तब काम पूरा हुआ। लेकिन ये इस बार एक्स हमें पता है, एक्स कितना दिया है, सिक्स डेज तक डटे रहे। इस बार हमें संजू नहीं पता है, लेकिन ये तो मालूम है कि एटलीस्ट तीनों मिलकर कितने दिन में काम खत्म कर रही है, सिक्स। तो गाइज ये क्या हो जाएगा, ये वन बाई सिक्स, ये सिक्स यहाँ से उठ के इधर डिवाइड हो जाएगा। टुगेदर एक्स, एक्स जो हम लेते हैं अपने स्टैंडर्ड इक्वेशन में, वो इस बार सिक्स दिया है, तो जो हम एक्स उधर डिवाइड करते हैं इस बार सिक्स इधर कर लो। तो संजू निकालना है, संजू को अकेला करो, one by six as it is, one by ten उधर जाके माइनस हुआ, वन बाई ट्वेंटी फोर उधर जाके माइनस, समझ रहे हो ना, नॉर्मल मैथमेटिक्स। सिक्स मल्टीप्लाई कर रहा था उधर डिवाइड हुआ, और ये दोनों प्लस है उधर जाके माइनस हुए। अब six ten twenty four common multiple one twenty, तो यहाँ वन ट्वेंटी लाने के लिए ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर लो, माइनस है तो माइनस ही रखो, यहाँ ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर लो, यहाँ फाइव से मल्टीप्लाई कर लो, तो तीनों जगह वन ट्वेंटी आ गया, कॉमन ले लिया, तो ये कितना आया थ्री बाय वन ट्वेंटी। फिर से ये कितना हो गया गाइज वन बाय फोर्टी। तो वन बाय संजू अगर वन बाय फोर्टी है, taking reciprocal on both side, तो संजू कितना आया forty. I rest my case my lord इस क्वेश्चन के लिए, अभी और क्वेश्चन बाकी है, ठीक है guys, come on next question. Shambhu can do one half of the work. हाँ अब देखो again one half of the work in eight days while Kalu can do one third of the work in six days. Guys again ऐसे क्वेश्चन को अगेन अगर आप स्टैंडर्ड अप्रोच से करना चाहो तो स्टैंडर्ड अप्रोच में जो हम रेसिप्रोकल लेते हैं ना, one by A, one by B, one by C, वो हम किस डेज का लेते हैं, जो पूरे काम को लगने वाला डेज होता है कि भाई पूरा काम दस दिन में हुआ तो एक दिन का वन बाय टेन, पूरा काम बीस दिन में हुआ तो एक दिन का वन बाय ट्वेंटी, है ना, तब लेते हैं हम। यहाँ पे उसने आधा अधूरा काम दिया है तो हाफ वर्क एट डेज में हो रहा है, तो कालू का एक दिन का काम वन बाय एट मत ले लेना। पहले तो ये समझो कि हाफ वर्क अगर आठ दिन में हो रहा है तो पूरा काम कितना सिक्सटीन डेज में, यानी शंभू, शंभू कालू नहीं, तो शंभू आधा काम अगर आठ दिन में करता है तो पूरा काम कितना सिक्सटीन डेज में, तो उसका एक दिन का काम कितना हुआ वन बाय सिक्सटीन। गाइज ऐसे समझो। Again Kalu one third of the work अगर छह दिन में कर रहा है तो पूरा काम कितना one third one third one third, जैसे हाफ हाफ मिलाकर एक का, मैंने कहा ना स्टैंडर्ड, मैं अभी ये स्टैंडर्ड अप्रोच बता रहा हूँ पहले, ठीक है, स्टैंडर्ड अप्रोच देखो पहले, फिर चाहे तो ये बता दूंगा। तो शंभू का गाइज हाफ वर्क आठ दिन, तो पूरा काम सोलह दिन, कॉमन सेंस, तो एक दिन का काम वन बाय सिक्सटीन, क्योंकि ये जो रेसिप्रोकल हम लेते हैं ये पूरे काम को लगने वाले डेज का लेते हैं, आधे अधूरे काम का नहीं।
Kalu one third of the work, तो पूरा काम यानी एक होता है तो one third one third one third मिला के एक, तो वन थर्ड छः दिन, तो पूरा काम कितना? Eighteen days. One third six, one third six, one third six, six plus six plus six eighteen, common sense. या फिर अगर आपको मैं इसका पैटर्न बता दूं तो ये भी होता है कि जो भी आधा अधूरा काम होता है ना, उसके रेसिप्रोकल से डेज को मल्टीप्लाई करो, चेक कर लो। आधा काम एट डेज, इसका रेसिप्रोकल क्या है? टू इंटू एट सिक्सटीन आया। देखो ये उसका पैटर्न है। One third of the work, one third of the work कितना बोला है? छह दिन। अब जितना भी आधा अधूरा काम बोला है उसके रेसिप्रोकल से डेज को मल्टीप्लाई करो, तो वन बाई थ्री का रेसिप्रोकल कितना? Three, three into six eighteen. अगर आपको ऐसा बोला होता था one fourth of the work in four days, तो one four one by four का रेसिप्रोकल कितना? चार, तो फोर इंटू फोर सिक्सटीन आता है ना। Two fifth of the work in eight days, ऐसा भी बोल सकता है, two fifth of the work in eight days, लेकिन हमें ये नहीं चाहिए पूरे काम के लिए, तो टू फिफ्थ का रेसिप्रोकल कितना? Five by two. Two fifth का रेसिप्रोकल कितना हुआ गाइस? Five by two. और क्या करना है आपको, मैंने कहा है कि इसके रेसिप्रोकल से इसको मल्टीप्लाई करो, इसके रेसिप्रोकल से इसको मल्टीप्लाई किया सिक्सटीन आया, ये एटीन आया, उसी तरह टू बाई फाइव का रेसिप्रोकल फाइव बाई टू से इसको मल्टीप्लाई करो लो, तो ये कितना आया? Two four jar eight, five into four twenty days. तो इस तरह से आप पूरा वर्क डन निकाल सकते हो। ये पैटर्न कि आधा अधूरा जब भी काम दिया होता है उसका रेसिप्रोकल लो और दिए हुए डेज को आधे अधूरे डेज का जो भी आपको फिगर दिया है उससे मल्टीप्लाई कर लो, तो यानी एट और इसका reciprocal two, two into eight sixteen, one by three का रेसिप्रोकल थ्री इंटू सिक्स एटीन। ये हुआ पूरे काम का डेज, पूरे काम को लगने वाला डेज, शंभू का, कालू का, तो Shambhu one by sixteen, Kalu one by eighteen. तो बस एक दिन में शंभू वन बाई सिक्सटीन काम करता है, कालू वन बाई एटीन करता है। ये हुआ दोनों का टुगेदर वाला काम। क्वेश्चन बोल रहा है how long will they take to complete the work together, ठीक है, both of them to finish the work, both of them मतलब टुगेदर, ठीक है। अल्टरनेटिवली वगैरह दिया है तो ही उसको रिस्पेक्ट दो, जबरदस्ती लॉजिक मत लगाओ कि शायद अल्टरनेटिव भी दिया होगा। अल्टरनेटिवली अगर देना होता तो मेंशन करेगा, अगर नहीं मेंशन किया है तो ये साइमल्टेनियसली ही है टुगेदर। तो is one by x. Again यहाँ पे टेबल्स, टेबल्स सिक्सटीन एटीन का कॉमन मल्टीपल, अगर टेबल बाय हार्ट है तो आपको समझ जाएगा one forty four. Sixteen nine jar one forty four, nine nine से मल्टीप्लाई कर लो। एटीन एट जार one forty four, eight eight से मल्टीप्लाई कर लो, तो ये कितना हुआ seventeen upon one forty four. Taking reciprocal on both side, तो एक्स कितना मिला हमें one forty four upon seventeen, option B, option B. तो इस क्वेश्चन से आपने एक नई चीज सीखी कि जब इस तरह आधा अधूरा काम दिया होता है तो उससे कभी भी एक दिन का वर्क मत निकालो। वन बाय एट कोई ले लेता यहाँ पे गया, वन बाय सिक्स कोई ले लेता गया। पहले तो पूरा काम करने को कितना डेज लगता है, तो आधे के लिए आठ, तो पूरे के लिए सिक्सटीन, वन थर्ड के लिए सिक्स, तो पूरे के लिए एटीन, और उसका फिर रेसिप्रोकल लो, बाकी सेम प्रोसेस। ये हुआ स्टैंडर्ड अप्रोच।
ये हुआ स्टैंडर्ड अप्रोच। अगेन गाइस आपको फिर से ऐसी वैल्यू लो, टोटल अगर रैंडम अप्रोच से लेना है जिसका आधा, मतलब जिसका आपको एट डेज और सिक्स डेज का कॉमन मल्टीपल ले ले, मैं ले लूँ ट्वेंटी फोर, ठीक है। टोटल वर्क डन अगर ट्वेंटी फोर है, ठीक है, ट्वेंटी फोर, तो उसमें से आधा काम यानी कि बारह, आधा मतलब क्या हुआ, बारह अगर वो आठ दिन में करता है, बारह यूनिट वो, अगर मैं टोटल वर्क डन twenty four units ले रहा हूँ गाइस, तो अब देखो शंभू आधा काम, तो इसका आधा कितना हुआ ट्वेल्व यूनिट, ट्वेल्व यूनिट के लिए एट डेज लेता है तो एक दिन में कितना, twelve upon eight, three by two, twelve upon eight कितना हुआ थ्री बाई टू यूनिट यानी कि डेढ़, ठीक है। And Kalu one third of the work, तो इसका वन थर्ड कितना हुआ एट यूनिट, एट यूनिट के लिए छः दिन, तो एक दिन में कितना, एट यूनिट के लिए छः दिन, तो एक दिन में कितना हो जाएगा गाइस फोर बाई थ्री। तो दोनों का टुगेदर कितना हुआ, तो दोनों का टुगेदर ले लो, three by two plus four by three कितना हुआ, क्रॉस एडिशन के बाद nine plus eight seventeen by six, तो सेवनटीन बाई सिक्स यूनिट्स दोनों टुगेदर बनाते हैं पर डे, तो सेवनटीन बाई सिक्स एक दिन में, तो चौबीस यूनिट कितने दिन में, खत्म। सेवनटीन बाई सिक्स एक दिन में, टोटल वर्क डन चौबीस यूनिट है, कितने दिन में देख लो guys, seventeen by six x twenty four, तो एक्स कितना हुआ twenty four into seventeen by six, उधर जाके रेसिप्रोकल हो जाएगा ना सिक्स बाई सेवनटीन, तो twenty four six are one forty four upon seventeen, देखो same answer one forty four by seventeen. अब मर्जी आपकी, आपको कौन सा बेस्ट लगा, इसलिए मैं जहां जरूरत पड़ रही दोनों बता रहा हूँ, दोनों बेस्ट है, जिसमें आपका कंफर्ट जोन बन जाए आप उससे जाओ, ठीक है। अगर दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस होता कि पहले करने के लिए पाँच सेकंड लग रहे, दूसरा करने के लिए दो मिनट लग रहे, तो मैं डेफिनेटली दूसरा बताता ही नहीं था, लेकिन ऑलमोस्ट सेम है। अब यहाँ पे फर्स्ट वाला थोड़ा कंपेरेटिवली ज़्यादा ईजी लग रहा होगा आपको आई गेस, लेकिन ये भी कोई टफ नहीं था। तो टोटल वर्क डन अगेन आपने क्या किया, जो हमारा रूल है डेज सिक्स और एट कॉमन मल्टीपल ट्वेंटी फोर मान लिया, अब उसका आधा, लेकिन क्वेश्चन इस बार पूरा वर्क डन के लिए एट डेज नहीं सिक्स डेज नहीं दिए थे, एट डेज सिक्स डेज जो भी दिए है वो आधे अधूरे काम के लिए। तो ट्वेंटी फोर डेज अगर पूरा है तो उसका आधा यानी बारह यूनिट के लिए एट डेज, तो एक यूनिट एक, एक दिन में कितना, ठीक है, ट्वेल्व यूनिट एट डेज में ट्वेल्व, तो एक दिन में कितना, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, बराबर क्या आएगा ट्वेल्व बाय एट। अब इतना करने की जरूरत नहीं हर बार, ये कॉमन सेंस है कि बारह यूनिट के लिए आठ दिन लग रहे तो एक दिन के लिए कितना twelve by eight. Again one third of the work यानी eight, twenty four total work done, उसका वन थर्ड आठ यूनिट के लिए छः दिन, तो एक दिन में कितना एट बाई सिक्स, तो दोनों को ऐड किया, ये आया क्रॉस एडिशन के बाद एक दिन का काम, तो सेवनटीन बाई सिक्स यूनिट एक दिन, तो टोटल वर्क डन twenty four unit कितना दिन। That's it guys.
That's it. तो ये था Time & Work का बेसिक और उसके क्वेश्चन। अब हम शुरुआत करेंगे पाइप्स एंड सिस्टर्न के जोरदार धमाके की, और जब हम स्टार्ट करेंगे आपको जर्रा भी नहीं लगेगा कि हम कुछ नया सीख रहे हैं, एक खत चीज छोड़कर बाकी सब वही है गाइज, पूरी तरह सेम है। करें शुरू? तो यस गाइज, शुरुआत करते हैं पाइप्स एंड सिस्टर्न में। अब मैं जैसे मैंने कहा कि ये Time & Work से बिल्कुल जुड़ा हुआ टॉपिक है, बिल्कुल सेम टॉपिक है। पहले तो वो बता दूं कि ये कहाँ पे सेम है, फिर जो हल्का फुल्का चेंज है वो भी बता दूंगा। तो guys pipes and cistern, system मतलब क्या भाई साहब, ये टंकी, तो ये टंकी, ये सिस्टम हमें भरनी है जो अलग अलग पाइप है। एक है पाइप ए जो इसको भरता है अकेला दस घंटे में, एक है पाइप बी जो अकेला इसको भरता है पंद्रह घंटों में, फिफ्टीन आवर्स में। अब ऑफकोर्स अब तक आपने Time & Work में जो देखा वो डेज में देखा, क्योंकि वहाँ बड़े-बड़े काम थे। यहाँ टंकी को भरना है यार, हार्डली कुछ घंटे लगेंगे, कभी-कभार मिनट्स में दिया होगा दोनों टाइम, कभी-कभार सेकंड्स में दिया होगा। तो यूनिट्स का इतना टेंशन मत लो यहाँ पे। फिर वहाँ पे आप एक दिन का काम निकालते थे, यहाँ एक घंटे का काम निकालोगे अगर आवर्स में दिया है तो, एक मिनट का निकालोगे मिनट्स में दिया है तो, सिंपल। तो गाइज ए अकेला दस घंटे में, बी अकेला फिफ्टीन आवर्स में करता है, ये अकेला है मतलब ए स्टार्ट हुआ है, बी बंद हुआ है, दस घंटे में टंकी फुल। बी स्टार्ट किया, ए को बंद किया, पंद्रह घंटे में टंकी फुल। लेकिन अगर दोनों को स्टार्ट किया टुगेदर साइमल्टेनियसली कितना टाइम लगेगा? सेम रैंडम अप्रोच से करेंगे, स्टैंडर्ड अप्रोच से करेंगे। तो रैंडम अप्रोच में अब तक हम टोटल वर्क डन एज्यूम करते थे, यहां पर भी करो। यहां पर हम पता है क्या एज्यूम करेंगे, इस सिस्टम की कैपेसिटी। तो हम यहाँ पे मान लेंगे टोटल वर्क डन इस सिस्टम की कैपेसिटी, अगेन सेम प्रोसेस, टेन और फिफ्टीन का कॉमन मल्टीपल कौन, थर्टी लीटर्स है ना, लीटर्स में ले लिया। तो थर्टी लीटर की टंकी हमें भरना है जो अकेला ए दस घंटे में भरता है, तो ए एक घंटे में कितना भरेगा, डेफिनेटली थ्री लीटर्स पर आवर। अकेला ए दस घंटे में तीस लीटर भरता है तो एक घंटे में कितना, तीन लीटर। अकेला बी पंद्रह घंटे में तीस लीटर भरता है तो एक घंटे में कितना, टू लीटर्स है ना। फिफ्टीन आवर्स में भरता है पूरी टैंक, पूरी टैंक यानी थर्टी लीटर, तो थर्टी लीटर के लिए पंद्रह आवर, तो भाई एक घंटे में कितना, टू लीटर, तो दोनों मिलकर कितने लीटर भर दिए भाई एक घंटे में, फिफ-, five litre, three plus two five litre एक घंटे में। तो सिंपल दोस्तों पांच लीटर एक घंटे में, तो टोटल कैपेसिटी थर्टी कितना लगेगा, तो सिंपल पांच लीटर के लिए एक घंटा, तो थर्टी लीटर के लिए कितना, छह घंटा, सिक्स आवर्स। कैसे करोगे, सेम यहाँ पे एक्स मान के cross multiply, five x is equal to thirty, litre litre का कोई टेंशन नहीं, तो एक्स कितना मिला, सिक्स, एक्स कितना मिल गया गाइस, सिक्स। सेम चीज, क्या फर्क है बताओ मुझे, है एक हल्का सा फर्क बताऊंगा आपको, लेकिन यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ए बी इसको भर रहे हैं, है ना, ए अकेला टाइम दे दिया, बी अकेले का टाइम दे दिया, दोनों टुगेदर का पूछा है। तो हमने वही जहां टोटल वर्क डन एज्यूम करते थे वहां हमने टोटल कैपेसिटी एज्यूम कर ली थर्टी लीटर, इन दोनों का कॉमन मल्टीपल। तो ए का एक घंटे में थ्री लीटर, अगर दस घंटे में थर्टी तो एक घंटे में थ्री, पंद्रह घंटे में थर्टी बी का तो एक घंटे में दो, तो दोनों मिलाकर फाइव लीटर पर आवर, तो पांच लीटर एक घंटे में, तीस लीटर के लिए छह घंटा। ये हुआ <clears throat> रैंडम। अब स्टैंडर्ड अप्रोच देखो, अगेन सेम, ए का एक घंटे का काम प्लस बी का एक घंटे का, वहाँ हम एक दिन का बोलते थे रेसिप्रोकल लेके, यहाँ एक घंटे का बोलेंगे। तो ये ब्रैकेट मतलब क्या, दोनों का मिलकर एक घंटे का काम, एक आवर्स तक डटे रहे था काम पूरा, एक आवर्स तक डटे रहे काम पूरा। यहाँ पे काम पूरा मतलब क्या, वन होगा जब हम स्टैंडर्ड अप्रोच ले रहे हैं। तो guys again one by ten, one by fifteen, same data है ना जो ये था, ए का टेन आवर, बी का फिफ्टीन आवर और एक्स उधर गया वन बाई एक्स। निकाल लो, यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई या टू से मल्टीप्लाई, तो डिनोमिनेटर थर्टी हो गया और आपका काम हो गया three plus two five, five one jar five six jar, taking reciprocal on both side, same answer आया, सेम आंसर आया। तो सर फर्क कहाँ है दोस्तों, फर्क देखो कहाँ पर है। कभी कभार ऐसा होता है यहाँ पर कि ए नाम का वर्कर दस घंटे में भरता है, लेकिन बी नाम का वर्कर पंद्रह घंटे में खाली करता है। मतलब यहाँ पे अपोज में काम हो रहा है। Time and work में जनरली क्वेश्चन हमेशा भाईचारे वाले आते हैं, हमेशा एक जैसे काम वाले आते हैं। दोनों अगर हेल्प कर रहे हैं एक दूसरे को तो हेल्प ही करेंगे, दोनों बना रहे तो बनाएंगे, तोड़ रहे तो तोड़ेंगे। जनरली ऐसा होता नहीं कि ए बनाए जा रहा है दीवार को और बी डिस्ट्रॉय कर रहा है। अगर करेगा तो उसको ए खड़ा भी नहीं रखेगा ना। हाँ, लेकिन जनरली ऐसा होता नहीं, बट अगर किसी क्वेश्चन ने दे दिया तो उसको रिस्पेक्ट दो। अगर क्वेश्चन बोल रहा है A can build the wall in ten days and B can destroy the same wall in fifteen days, तो फिर वो बिल्कुल इसी वैरायटी का होगा, क्योंकि वहां पे चीजें अपोज में चल रही है। अब तक हमने कैसे क्वेश्चन देखे, ए भी बिल्ड कर रहा है तो बी भी बिल्ड कर रहा है, सी भी आ रहा है तो वो भी बिल्ड कर रहा है, यानी सब एक जैसा काम कर रहे हैं एक दूसरे के फेवर में। Time and work में जनरली अपोज वाले नहीं आते जनरली, बट आया तो रिस्पेक्ट दो, बट पाइप्स एंड सिस्टम में जरूर आते हैं। और by chance time and work में आ भी गया तो उसका अप्रोच वही होगा जो अब यहाँ पे आप सीखोगे, क्योंकि यार पाइप्स एंड सिस्टम में होता है ना, एक इनलेट पाइप होता है, किसी टंकी को आउटलेट पाइप होता है, किसी ने गलती से चालू कर दिया दोनों, तो इनलेट भी शुरू है बेचारा भर रहा है, आउटलेट भी शुरू है खाली कर रहा है। या कभी कभार सिस्टम को लीकेज आ जाता है, तो पानी तो भर रहा है लेकिन लीकेज टपक रहा है, टपक रहा है, टप टप टप। तो यहाँ पे जनरली होता है कि कोई कोई काम अपोज में भी हो रहा है, सारे जो भी वर्कर है वो फेवर में काम करे जरूरी नहीं। यहाँ पे ए और बी को अगर मैं वर्कर बोल दूं पाइप्स को, तो सेम Time and work वाली बात होगी ना। तो ये वर्कर है, ये काम करना है, लेकिन यहाँ अपोज में हो रहा है, ये भर रहा है, ये खाली कर रहा है। तो गाइस अब यहाँ पे क्या करोगे, क्वेश्चन बोल रहा है A can fill the tank in ten hours alone, अकेला, तो बी बंद है। B can empty the same tank, B can empty, हाँ फिल नहीं, empty the same tank in fifteen hours. So how many hours will be required if both work together? Watchman ने गलती से दोनों स्टार्ट कर दिए, नया वॉचमैन था उसको पता ही नहीं आउटलेट है, दोनों स्टार्ट कर दिए, लेकिन ए भर रहा है बी खाली कर रहा है। तो अब मुझे बताओ कितना टाइम लगेगा। सेम गाइस सेम, पहले तो रैंडम अप्रोच, फिर से जो आवर्स दिए उससे आप कॉमन मल्टीपल लो, टोटल वर्क डन क्या हुआ टेन थर्टी लीटर का टोटल वर्क डन हमें करना है।
ए अकेला अगर 10 घंटे में करता है तो एक घंटे का काम कितना? 3 लीटर। बी अकेला 15 घंटे में खाली करता है तो एक घंटे में कितना खाली करता है? 2 लीटर। तो एक घंटे का काम कितना? 3 प्लस टू फाइव। नहीं, बस यही पे फर्क है। यहाँ पे आप ऐड नहीं कर सकते दोस्तों, क्योंकि यहाँ फेवर में भाईचारे से काम नहीं हो रहा है, यहाँ अपोज में हो रहा है। तो ए या इसका मतलब क्या हुआ, ए एक घंटे में 3 लीटर भर रहा है, बी एक घंटे में 2 लीटर निकाल रहा है। जिस घंटे में ए 3 लीटर डाल रहा है, बी उसी घंटे में 2 लीटर निकाल रहा है, यानी नेट आउटपुट कितना बचा? नेट आउटपुट बचा 1 लीटर पर आवर। मतलब यहाँ पे माइनस करना है। तो जब ये वैरायटी आएगी ना, तो जो अब तक आप प्लस प्लस कर रहे थे वहाँ माइनस करना है, दैट्स इट। तो 1 लीटर पर आवर। तो गाइस अगर अल्टीमेटली नेट आउटपुट है 1 लीटर एक घंटे में, तो 30 लीटर के लिए कितना? 30 घंटा, 30 आवर्स विल बी रिक्वायर्ड। जो पिछले एग्जाम्पल में आपने देखा था कि दोनों जब भाईचारे से काम कर रहे थे तो कितना घंटे लगे सिर्फ? ए 10 बी 15 टुगेदर 6, क्योंकि भाईचारा था। लेकिन यहाँ अपोज है, ए भर रहा है बी खाली कर रहा है, तो ए 10 में खाली भर रहा है 10 घंटे में, तो एक घंटे में 3 लीटर भर रहा है, लेकिन उसी घंटे में बी 2 लीटर निकाल रहा है, यानी एक घंटे में नेट आउटपुट 1 लीटर, तो 30 लीटर के आउटपुट के लिए 30 घंटे, 30 आवर्स है ना। 1 लीटर के लिए 1 आवर, 30 लीटर के लिए 30 आवर्स, दैट्स इट। ये हुआ रैंडम अप्रोच। स्टैंडर्ड अप्रोच क्या होगा? सेम ए का एक घंटे का काम जिसको हम 1 बाय ए बोलते हैं, माइनस, जब यहाँ माइनस हुआ तो वहाँ पर भी जो हमारा भाईचारा वाला इक्वेशन है, ए का एक घंटे का काम प्लस बी का एक घंटे का काम, एक आवर्स तक डटे रहे तब काम पूरा। जब फेवर में काम हो रहा है तो प्लस बोलो, लेकिन जब अपोज में हो रहा है तो माइनस बोलो। ए का एक घंटे का काम, बी अपोज कर रहा है तो माइनस बी का एक घंटे का काम, ये हुआ दोनों का मिलकर नेट वर्क डन एक घंटे का, ठीक है। एक आवर्स तक डटे रहे तब काम पूरा, और एक उधर जाके डिवाइड हो गया, खत्म। तो देख लो one by ten plus one by fifteen is one by x. अच्छा यहाँ प्लस नहीं माइनस आएगा, या माइनस कर दो, है ना। तो गाइज अब मुझे बताओ 10 और 15 का अगेन 30, तो यहाँ 3 से मल्टीप्लाई, लेकिन माइनस है, यहाँ 2 से मल्टीप्लाई, कॉमन डिनोमिनेटर 30, तो ये कितना हुआ one by thirty, three minus two, तो taking reciprocal on both side x is equal to 30। Standard approach से भी कितना आया था 30, रैंडम अप्रोच से, और स्टैंडर्ड अप्रोच से भी 30, ठीक है गाइज, सिंपल। तो आते हैं क्वेश्चंस पे दोस्तों। A normally filled in 5 hours, normally मतलब क्या, नॉर्मली फील्ड मतलब क्या होता है कि भाई जब सिर्फ ए अकेला काम कर रहा है तो 5 घंटे में भर देता है, 5 hours. However it takes 6 hour when they there is a leak in the bottom. Of course guys A बेचारा भर रहा है भर रहा है भर रहा है, कोई लीकेज नहीं, 5 घंटे में उसने टैंक को भर दिया, लेकिन एक बॉटम में लीकेज होने की वजह से, मान लो बी नाम का एक बॉटम में लीकेज है, उसके वजह से अब 6 घंटे लग रहे हैं। ऑफकोर्स ज़्यादा टाइम लगेगा, ये हमने अभी देखा।
कि जनरली ए को जितना लगता है उससे ज़्यादा हमें थर्टी आवर्स लगे थे क्योंकि बी निकाल रहा था। तो यहाँ पे भी ए नॉर्मली पाँच घंटे में भरता है, बट अब छः घंटे लगेंगे क्योंकि there is a leakage in the bottom. So ये सिक्स आवर्स आपको क्या दिया है, दोनों का मिलाकर। तो क्वेश्चन आपको बोल रहा है in what time shall the leak empty it, यानी क्वेश्चन ने आपको ये जो लीकेज है ना उसकी इंडिविजुअल पूछी है। जैसे कि जो एग्जाम्पल मैंने लिया था वहाँ मैंने इनलेट का इंडिविजुअल दे दिया था, आउटलेट का इंडिविजुअल दे दिया था और टुगेदर पूछा था। इस बार क्वेश्चन ने आपको इनलेट का तो अकेले का दे दिया है। Six hours, however it takes six hour when there is a leak, मतलब जब ए और लीक ये दोनों साथ में काम करें तो छह घंटे लगते। तो सिक्स आवर्स क्या बोला है, दोनों का टुगेदर वाला। तो अकेला लीकेज कितने घंटे में टैंक को खाली करने की ताकत लग-, रखता है। So in what time shall the leak empty it. तो अगेन गाइस पहले तो वही करो जो टाइम दिया है आपको, five hour and together six hours, दोनों का common multiple thirty, so total capacity thirty या टोटल वर्क डन थर्टी बोल लो। तो ए अकेला एक घंटे में कितना, thirty upon five, six litre भरता है, सिक्स लीटर भरता है। बी कितना खाली करता है फिलहाल नहीं पता, लेकिन ए और बी मिलाकर, ए एंड बी टुगेदर कितने घंटे लेते हैं, सिंपल है, ए अकेला पांच घंटे लेता है, इसका मतलब वो छह लीटर पर घंटा भरता है, लेकिन ए और बी मिलाकर सिक्स आवर्स लेते हैं। When there is a leak, तो ए और लीकेज मिलाकर छह घंटे, तो thirty upon six, five litre ही भरता है। और आपको मालूम है कि जब चीजें अपोज में हो रही तो आप माइनस करते हो, तो छह में से क्या माइनस होगा तो फाइव मिलता है वन लीटर। सिंपल है ना। छह लीटर ए भर रहा है लेकिन नेट आउटपुट पांच ही बच रहा है, मतलब बी कितना खाली कर रहा है, एक। छह भरने के बाद जब पांच ही बच रहा है तो बी ने कितना खाली किया, एक लीटर। और ये पूरा हिसाब क्या है, पर आवर, पर आवर। तो बी अगर एक लीटर एक घंटे में खाली करता है तो पूरी कैपेसिटी तीस लीटर खाली करने के लिए उसको कितने घंटे लगेंगे, थर्टी आवर्स। तीस लीटर को खाली करने के लिए उसको कितने घंटे लगेंगे दोस्तों, थर्टी आवर्स। कोई शक? क्लियर है ना? तो बस ये क्वेश्चन था, ए पाँच दोनों मिलाकर छः, ये समझना था कि ये दोनों मिलाकर लैंग्वेज से थोड़ा फैमिलियर होना शुरू हो जाओगे, जैसे प्रैक्टिस में होगा, प्रैक्टिस में आओगे। तो टोटल कैपेसिटी पाँच छः का कॉमन मल्टीपल थर्टी, थर्टी पाँच घंटे में यानी सिक्स लीटर ए ने भर दिया, लेकिन एट द एंड छः घंटे लगे दोनों को मिलाकर, यानी पाँच लीटर ही पर आवर आ रहा था, छः घंटे तभी लगेंगे ना जब पर थर्टी अपॉन सिक्स, पाँच पाँच लीटर हर घंटे आ रहा है। तो छः लीटर भरने के बाद भी पाँच क्यों आ रहा है, क्योंकि बी लीकेज है ना भाई, वो खाली कर रहा है एक लीटर एक घंटे में, तो थर्टी लीटर के लिए कितना, थर्टी आवर्स। खत्म guys. Next, two pipes A and B can fill the cistern in twenty four and thirty minute respectively. There is also an outlet C, मतलब ए का दे दिया इंडिविजुअली, बी का दे दिया इंडिविजुअली, लेकिन दोनों क्या है, इनलेट है। ए भी भर रहा है, बी भी भर रहा है, क्लियर बोला है कैन फिल, लेकिन आउटलेट बोल दिया है सी को, तो ये सी डेफिनेटली इन दोनों के अपोज में काम करेगा। तो ए और बी की जब बात होगी हम प्लस बोलेंगे, सी की जब बात होगी माइनस बोलेंगे। Now if all the three pipes are open together and the tank full in 20 minutes, तो 20 मिनट, देखो इस बार हर चीज मिनट में, ये भी मिनट में, ये भी मिनट में है, ये भी मिनट में, तो कोई टेंशन नहीं, हम एक मिनट का काम निकालेंगे। तो सी का तो वैसे हमें पता नहीं है, लेकिन तीनों का टुगेदर कितना लग रहा है, क्वेश्चन ने बोला है 20 minute to do the work to fill the cistern. तो अब पूछा है how much time will be taken by C to empty the tank, तो इसी टैंक को खाली करने के लिए सी कितना टाइम लेगा। तो दोस्तों अगेन 24, 30 और एक टाइम क्या है 20, इनका कॉमन मल्टीपल कौन है 120। अगेन 24 का, 20 का, 30 का टेबल याद होगा तो टोटल वर्क डन आपको 120 लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, कॉमन मल्टीपल। अब ए मुझे बताओ 24 मिनट में भरता है 120 लीटर, तो एक मिनट में कितना 5 लीटर। बी 30 मिनट में, हर चीज मिनट में, 30 मिनट में 120 लीटर भरता है तो एक मिनट में 4 litre. And A B C, A B C तीनों मिलाकर 120 लीटर 20 मिनट में भरते हैं तो 6 लीटर। गाइस लेकिन 5 और 4 9 लीटर तो यही हो गया, क्योंकि ये दोनों तो फिलिंग है, उसके बावजूद 6 ही नेट बच रहा है, इसका मतलब 3 कहा जा रहा है, तो 3 खाली कर रहा है सी, 3 खाली कौन कर रहा है सी, इसका मतलब ये क्या है पर मिनट का हिसाब। 5 ए ने भर दिया एक मिनट में, 4 बी ने भर दिया, नेट आउटपुट कितना होना चाहिए था 9, फिर भी 6 ही बचा क्योंकि 20 मिनट में 120 भर रहा है, यानी 6 मिनट, अ, 6 लीटर पर मिनट, तो 3 जो है वो सी खाली कर रहा है, तो 3 लीटर अगर वो एक मिनट में खाली कर रहा है तो 120 के लिए कितना सेम 3 लीटर एक मिनट में, तो 120 लीटर कितना मिनट में। Again minute minute litre litre cancel, three x is equal to one twenty, तो 3 ने 120 को डिवाइड कर दिया 40 मिनट। कॉमन सेंस है, मतलब ये कैलकुलेशन आप ओरली कर सकते हो कि 3 लीटर वो एक मिनट में खाली कर रहा है तो टोटल कैपेसिटी खाली करना यानी 120 लीटर खाली करने के लिए 40 मिनट। ठीक है, आप इसको स्टैंडर्ड अप्रोच से भी कर सकते थे, ए का प्लस बी का माइनस सी का, सी के लिए माइनस करना है, एक्स आवर्स तक डटे रहे और वो एक्स आवर्स कितना है, एक्स मिनट तक सॉरी, और वो एक्स मिनट कितना है 20 जो उधर जाके डिवाइड होगा, है ना। ये ब्रैकेट को जो आप 20 टुगेदर वाला टाइम मल्टीप्लाई करते हो उधर डिवाइड हो गया और खत्म। One by twenty four, one by thirty और वन बाई ट्वेंटी इधर आके माइनस हुआ और माइनस वन बाई सी उधर जाके प्लस हो गया, हो गया। तो इन तीनों का कॉमन मल्टीपल 120 सॉल्व करना, आपको एग्जैक्ट आंसर 40 मिनट मिल जाएगा। ठीक है गाइस, चलो यार अब इसको कर लेना। There are two pipes in a tank. Pipe A is for filling, pipe B is for emptying the tank. <clears throat> A can fill the tank in 10 hour, B in 15 hours. Same चीजें दी है, सिर्फ आग अगेन नजर हटी दुर्घटना घटी। आखिरी लाइन देखो क्या है, how many hours will it take to completely fill half empty tank.
इस बार हमें हाफ टैंक ही भरना है। गाइस जब हमें पूरा काम करना होता है, अगर हम स्टैंडर्ड अप्रोच की बात करें तो इज इक्वल टू वन बोलते हैं, तो जब हाफ करना होगा ना तो is equal to one by two बोलना। जितना काम हमें करना है उतना हम इज इक्वल टू बोलना चाहिए। स्टैंडर्ड अप्रोच की बात कर रहा हूँ, रैंडम अप्रोच तो आप कर लोगे, मुझे पता है। रैंडम अप्रोच में जो भी आपका आंसर आएगा उसका आप हाफ कर लोगे, क्योंकि पूरा काम करने के लिए इतना लग रहा है, लेकिन क्वेश्चन ने पूरा पूछा ही नहीं है, लेकिन वो अलर्ट होके पढ़ना है। उसने क्या पूछा है, सिर्फ completely fill half empty tank. तो जितना भी आएगा आपका रैंडम अप्रोच से उसका हाफ कर लेना, आंसर आ गया। जो स्टूडेंट स्टैंडर्ड अप्रोच से जाएगा वो ऐसे भी जा सकता है, ए का वन बाय कितना, A can fill, B can empty, A can fill in ten hour, B empty वाला इसलिए माइनस करोगे, बी इन फिफ्टीन आवर्स, एक्स आवर्स तक डटे रहे तब जाके रिक्वायर्ड काम हुआ। हमेशा हम is equal to one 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 बोलते हैं, हम हाफ बोलेंगे। चाहे तो आप वन बोलो, फिर जो भी एक्स आएगा उसका आधा करना होगा, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो यहाँ पे स्टैंडर्ड अप्रोच में कि जितना काम करना होता है उतना इज इक्वल टू बोल दो। अगर उसने बोला है कि to fill one fourth of the tank तो is equal to one fourth, to fill three fourth of the tank is equal to three by four, to fill entire tank is equal to one, जो हम हमेशा बोलते हैं। अगर कुछ नहीं बोलेगा तो हम पूरा काम ही करेंगे, लेकिन इस बार वो सामने से बोल रहा है कि उसको आधा काम ही करना है, तो आधे काम का ही काम बताओ ना, एक्स कितना लगा, तो डायरेक्ट आंसर आएगा। आप पूरे काम का बताओगे तो जो भी एक्स आएगा उस पर टिक मत कर देना, उसका आधा लेना, क्योंकि पता है आपका आंसर क्या आने वाला है, थर्टी, पूरा पूरे काम का थर्टी आने वाला है, लेकिन अगेन क्वेश्चन ने हाफ बोला है तो आपका टिक फिफ्टीन पे आना चाहिए। तो ये होमवर्क नहीं रहा, मैंने आंसर बता दिया है, बट आप बस देखना कि कहीं दिक्कत तो नहीं आ रही है, ठीक है। तो गाइज देखो अगेन अब इसको हम स्टैंडर्ड अप्रोच से करेंगे, अब आपको पता चलेगा कि यार स्टैंडर्ड अप्रोच क्यों ज्यादा अच्छा है कभी कभार ऐसे क्वेश्चन के लिए। रैंडम अप्रोच बेस्ट है for time saving, standard approach best है फॉर ऐसे क्वेश्चन जहां पे टाइम नहीं दिया। अब रैंडम अप्रोच में हम कॉमन मल्टीपल लेते हैं ना, तो उसके लिए फिगर्स चाहिए, यहाँ पे तो फिगर्स ही नहीं है। देखो A can fill the tank in X hours, another can empty the tank in Y hours. तो मैं ए मान लेता हूँ जो अकेला एक्स आवर्स में फिल करता है, अनदर कैन एम्प्टी बोला है यानी खाली करता है, ए भरता है बी खाली करता है in Y hours. If tank is one third full, tank already one third full है, मतलब इतना काम ऑलरेडी हो चुका है, यानी इतना काम का हमें हेडेक नहीं है। हमें इज इक्वल टू क्या लेना होता है, मैं अभी आपको जस्ट पिछले क्वेश्चन में बताया, जितना काम हमें करना है इज इक्वल टू बोलेंगे। अगर पूरा करना है तो वन, हाफ करना है तो आधा, वन फोर्थ करना है तो वन बाय फोर, है ना। तो गाइस क्वेश्चन इस बार बोल रहा है कि tank is already one third full. तो पता है मेजोरिटी स्टूडेंट जो स्टैंडर्ड अप्रोच से जाते हैं, और इस क्वेश्चन में स्टैंडर्ड अप्रोच ही बेस्ट है क्योंकि इस बार हम रैंडम अप्रोच के लिए एलसीएम क्या लेंगे ना, है ना, जा सकते हैं लेकिन फिर वो बहुत रैंडम ही, ज्यादा ही रैंडम हो जाएगा। तो स्टैंडर्ड अप्रोच, ए का एक घंटे का काम one by X, B empty करने वाला इसलिए माइनस बी का एक घंटे का काम वन बाय वाई, इस तरह एच आवर्स तक डटे रहे। अब मैं यहाँ पे एच क्यों ले रहा हूँ, एक्स नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि एक्स ऑलरेडी यहाँ पे यूज हुआ है। तब जाके रिक्वायर्ड काम हुआ। तो रिक्वायर्ड काम वन नहीं है दोस्तों, क्वेश्चन बोल रहा है टैंक ऑलरेडी वन थर्ड फुल है, then the number of hour in which they will together fill it. तो जो ऑलरेडी वन थर्ड भरी हुई है वो काम हमें पूरा थोड़ी करना पड़ेगा ना फिर, तो हमें करना कितना पड़ेगा दोस्तों, हमें करना पड़ेगा इतना काम। तो पूरा काम अगर वन होता है उसमें से वन थर्ड हो चुका है, तो हमें कितना करना है guys, two third of the work, two two third of the work, तो is equal to two by three यहाँ लेना जरूरी है। और बस काम हो गया, तो ये हमें निकालना है। क्वेश्चन बोल रहा है कि ए अकेला एक्स आवर्स में भरता है, बी अकेला वाई आवर्स में खाली करता है, तो ए का एक घंटे का काम माइनस, क्योंकि खाली है अपोज में हो रहा है, बी का एक घंटे का काम, एच आवर्स तक डटे रहे क्योंकि एक्स अलग जगह यूज हो गया, तब जाके रिक्वायर्ड काम हुआ। क्वेश्चन को पूरी टैंक भरनी है लेकिन पूरी टैंक खाली है ही नहीं, टैंक ऑलरेडी वन थर्ड फुल है, तो हमें भरना कितना है, टू थर्ड। जो काम हमें करना है इज इक्वल टू वो लिखो, पूरा तो वन, आधा तो वन हाफ, टू थर्ड तो टू थर्ड, ठीक है। तो बस एच नहीं, पहले तो क्रॉस सब्ट्रैक्शन ले लो, one into y y minus one into x x upon x into y, तो ये क्रॉस सब्ट्रैक्शन कर लिया एच टू बाई थ्री, तो ये एच हमें निकालना है, तो ये एक्स वाई इधर डिवाइड कर रहा है, उधर टू के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, एंड वाई माइनस एक्स ये पूरा ब्रैकेट इक्वेशन यहाँ मल्टीप्लाई है, उधर थ्री के साथ डिवाइड हो जाएगा। This is your answer guys, two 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 x y upon three in bracket y minus x. Majority student पता है यहाँ पे क्या गलती करते, जो आप में से कई लोगों ने सोची भी होगी, मनी मन हंस देना अगर सोची होगी तो, यहाँ is equal to one by three कर देते हैं। पिछले एग्जाम्पल में सर हाफ बोला था तो आपने इज इक्वल टू हाफ किया, अरे भाई पिछले एग्जाम्पल में वो बोल रहा था हाफ भरना है, इसका मतलब हाफ ही काम करना था ना। इस बार वो वन थर्ड भरना ही नहीं बोल रहा है, बात को समझो, वो बोल रहा है वन थर्ड ऑलरेडी भरा हुआ है, तो फिर पूरा टैंक कितने देर में भरेगा, तो हमें काम कितना करना है, पूरा नहीं, वन थर्ड तो हो चुका है, हमें काम करना है टू थर्ड, जो हो चुका है वो थोड़ी हम करेंगे ना, तो इज इक्वल टू यहाँ टू थर्ड लेना जरूरी था, ना कि वन थर्ड, ठीक है guys. So this is all about pipes and cistern. और जैसे मैंने कहा ये था basic concept time work का, पाइप सिस्टम का, जो भर भर के काम आएगा नेक्स्ट सेशन में भी। लेकिन अभी हम क्या कर लेते हैं, कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लेते हैं और खत्म करते हैं आज के सेशन को। कम ऑन गाइस, अब प्रैक्टिस क्वेश्चन, लेकिन अब अगेन थोड़ा बने रहो, थोड़ा हटके है, हटके है। कम ऑन गाइस, पता है ये प्रैक्टिस क्वेश्चन देखो अब, Subhash can copy 50 pages in 10 hours. अब मुझे बताओ अगर वो 50 पेजेस 10 घंटे में, तो सुभाष की कैपेसिटी कितनी होगी, 50 पेजेस इन 10 आवर्स यानी 5 पेजेस पर आवर, ठीक है। प्रकाश, आ, अच्छा Subhash and Prakash together can copy 300 pages. अच्छा Subhash and Prakash 300 pages in 40 hours, तो एक घंटे में कितने, साढ़े सात पेजेस।
पर आवर। मतलब सुभाष अकेला कितना कॉपी करता है? फाइव पेजेस अकेला। लेकिन वही सुभाष और प्रकाश दोनों मिलाकर कितने? साढ़े सात। तो गाइस उससे आप प्रकाश की कैपेसिटी निकाल सकते हो। सुभाष अकेला पाँच, दोनों मिलाकर साढ़े सात, यानी साढ़े सात में से पाँच तो सुभाष के, तो प्रकाश के कितने? ढाई पेजेस पर आवर, खत्म। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है? In how much time can Prakash copy thirty pages. तो प्रकाश अकेला तीस पेजेस कितने देर में कॉपी करेगा? तो ये हमें प्रकाश का मिल गया है कि ढाई पेजेस के लिए वो एक घंटा लेता है, तो थर्टी पेजेस के लिए कितना घंटा? ढाई पेजेस पर आवर। ये कैसे आया समझ में आया ना? सुभाष का इंडिविजुअल पता था, दोनों का टुगेदर पता था, तो साढ़े सात में से पाँच सुभाष के, ढाई प्रकाश के एक घंटे में, तो तीस पेजेस के लिए कितना घंटा? खत्म। Two point five x is equal to thirty, तो x is equal to thirty upon two point five. ये डेसिमल हटाने के लिए टेन टेन से मल्टीप्लाई कर दो, थ्री हंड्रेड अपॉन पच्चीस यानी कि ट्वेल्व आवर्स। कितना आंसर आया guys? Twelve hours. Come on next, A can do the piece of work in twenty days, he work it for five days. Guys अब पहली बार ऐसा क्वेश्चन आ रहा है कि यहाँ ए और बी टुगेदर है लेकिन स्टार्ट टू एंड नहीं है। मतलब थोड़ा काम ए कर रहा है, थोड़ा बी कर रहा है, लेकिन स्टार्ट टू एंड टुगेदर नहीं है। क्वेश्चन क्लियर बोल रहा है ए अकेला बीस दिन में काम करता है, he work it for five days, लेकिन उसने पूरे बीस दिन काम नहीं किया। उसने एक काम को लिया, बोला मैं बीस दिन में कर दूंगा, पांच ही दिन किए और फिर चला गया। बट भाई जिसका काम था उसको तो कंप्लीट करना है, तो उसने then B finish it in ten more days. फिर उसने बी को काम दिया जिसने दस दिन में उस काम को खत्म किया। हालांकि हमें ए की कैपेसिटी पता है ट्वेंटी डेज, बी की नहीं मालूम, ठीक है, बट इतना पता है कि बी ने बचा हुआ काम पांच दिन ए ने किया, फिर बचा हुआ बी ने दस दिन में किया, तो उससे हम बी की कैपेसिटी निकाल लेंगे। तो क्वेश्चन बोल रहा है in how many days will A and B together finish the work. तो अगर इस तरह ये टुकड़ों में काम नहीं करते, टुगेदर करते, तो कितने देर में काम खत्म हो जाता, क्वेश्चन ये पूछ रहा है। Come on guys, again twenty days, five days, ये सबका कॉमन मल्टीपल अगर मैं ले लूँ, लेट्स एज्यूम मैं ले लूँ <clears throat> वन ट्वेंटी या हंड्रेड, कुछ भी ले लो, है ना, कुछ भी ले लो। तो मैं ले लेता हूँ वन ट्वेंटी डेज, मल्टीपल लो, तो वन ट्वेंटी यूनिट्स ये काम हमें करवाना है। मैं रैंडम अप्रोच से जा रहा हूँ, तो वन ट्वेंटी यूनिट काम करना है और ए अकेला बीस दिन में काम करता है। A can do this piece of work, ये टोटल वर्क ए अकेला बीस दिन में करेगा, उसने बोला था ना। एक दिन में उसका कितना होना था, six units per day. But guys असल में हुआ क्या, उसने पांच ही दिन काम किया, मतलब उसने एक सौ बीस में से पांच ही दिन काम किया, तो पांच दिन में कितना होगा, six units per day into five, thirty.
छः यूनिट एक दिन के, और उसने पाँच दिन काम किया तो सिक्स इंटू फाइव थर्टी, यानी नाइन्टी यूनिट्स अभी भी बच गए। और नाइन्टी यूनिट कौन कर रहा है? बी। कितने दिन में? टेन मोर डेज। यानी बी ने ये नाइन्टी यूनिट करने के लिए दस दिन यूज किए, यानी एक दिन में कितना किया होगा बी ने? एक दिन में किया होगा नाइन यूनिट्स पर डे। तो गाइस ये मिल गया आपको बी की कैपेसिटी। तो ए अकेला छः यूनिट करता है, बी अकेला नाइन यूनिट करता है, तो दोनों मिलाकर कितने? फिफ्टीन यूनिट्स पर डे। तो पंद्रह यूनिट अगर एक दिन में, तो 120 यूनिट के लिए कितना दिन? खत्म। Fifteen x is equal to one twenty, तो एक्स कितना हुआ? वन ट्वेंटी अपॉन जो फिफ्टीन एक्स को मल्टीप्लाई किया इधर डिवाइड किया, तो फिफ्टीन एट जार, फिफ्टीन एट जार वन ट्वेंटी, खेल खत्म। मतलब आप देख रहे हो क्वेश्चन की लैंग्वेज बदल गई, थीम बदल गई है, वक्त बदल गया, हालात बदल गए, जज्बात बदल गए, लेकिन तरीका वही है सॉल्व करने का। आपने देखा ट्वेंटी डेज ए अकेला करने को बोल रहा है, फिर पाँच दस, आपने कॉमन मल्टीपल कुछ तो एक वर्क डन वन ट्वेंटी ले लिया, सौ से करो टू फोर्टी से करो, आंसर सेम आएगा। तो वन ट्वेंटी यूनिट अगर बीस दिन में ए अकेला कर रहा है, मतलब एक दिन में वो कितना करता है? छः यूनिट, बट उसने कितने दिन किए? पाँच ही दिन किए। तो एक सौ बीस करना था, पाँच ही दिन किए, सिक्स यूनिट्स पर डे के हिसाब से, यानी तीस यूनिट ही हुए ना। तो इतना काम कर लो, हट गया, बचे नाइन्टी यूनिट। इतना काम अभी भी बचा, लेकिन वो कौन कर रहा है? B finish in ten more days. B ने नाइन्टी यूनिट अगर दस दिन में किए तो एक दिन में कितना? नाइन यूनिट। तो ए का मिल गया छः यूनिट, बी का मिल गया नाइन यूनिट, कितना हुआ? फिफ्टीन यूनिट, दोनों मिलाकर एक दिन में। क्वेश्चन ने यही पूछा है, पूरा काम दोनों मिलकर कितने दिन, तो दोनों मिलकर फिफ्टीन यूनिट एक दिन, तो वन ट्वेंटी यूनिट के लिए कितना दिन? आंसर आ गया एट डेज। समझ रहे हो गाइस, एकदम simple. Shashi can do the piece of work in twenty five, Rishi in twenty, again twenty five twenty, इनका कॉमन मल्टीपल ले लो कुछ भी, है ना। They work for five days, दो सौ ले लो, टोटल वर्क डन दो सौ ले लो, सौ भी चलेगा, तो मैंने दो सौ ले लिया। They work for five days, they they मतलब शशि भी ऋषि भी। तो मुझे बताओ दो सौ यूनिट काम करना था, तो शशि अकेला एक दिन में कितना करता है? जब पूरा काम वो पच्चीस दिन में करता है तो eight unit per day, two hundred upon twenty five. Rishi अकेला बीस दिन में करता है, यानी ten unit per day. And they work for, तो टुगेदर कितना हुआ? एटीन यूनिट्स, टुगेदर एक दिन का eighteen units. Now they work for five days, तो मुझे बताओ यार दो सौ में से अगर अठारह यूनिट पर डे के हिसाब से उन्होंने पाँच दिन काम किया तो एटीन इंटू फाइव नाइन्टी, यानी एक सौ दस यूनिट बचे सिर्फ। पाँच दिन तक अगर काम किया है तो भाई अठारह यूनिट दोनों मिलकर एक दिन में करते तो पाँच दिन में नाइन्टी यूनिट, हमें काम कितना करवाना था? दो सौ, बचे कितने? एक सौ दस यूनिट। तो क्वेश्चन आपको बोल रहे हैं then in how many, तो they work for five days and then Shashi goes away. Shashi को कोई अर्जेंसी आई, वो काम छोड़ के चला गया।
बट ऋषि अभी भी डटा हुआ है और ऋषि की कैपेसिटी हमें पता है टेन यूनिट पर डे। तो क्वेश्चन बोल रहा है in how many more days Shashi चला गया, और जब शशि गया था काम का स्टेटस क्या था, 200 में से 90 यूनिट ही बने थे, 110 अभी भी बचे थे। अब शशि चला गया, 110 बचे। Now in how many days will Rishi finish the work? Rishi अभी भी है और ऋषि की कैपेसिटी क्या है, 10 यूनिट पर डे। तो यार 10 यूनिट पर डे हमें करवाना कितना, 110। तो 110 10 के हिसाब से वो कितना दिन में कर लेगा, 11 डेज। कॉमन सेंस, 11 ऑप्शन में है नहीं, बट नन ऑफ दिस है भाई। 11 नहीं तो कोई नियरेस्ट आंसर पे टिक मत कर देना, नन ऑफ दिस को पूरा हक है आंसर बनने का, जितनी इसकी प्रोबेबिलिटी उतनी नन ऑफ दिस की भी है। समझ रहे हो गाइस? तो 110 यूनिट बनना था अभी भी, जो सिर्फ बी बनाएगा, बी यानी ऋषि, क्योंकि शशि तो चला गया और ऋषि की कैपेसिटी कितनी, 10 यूनिट एक दिन की, तो 110 के लिए 11 दिन लेगा। ऑप्शन में नहीं है, none of this. Done, easy यार। तो ऐसे क्वेश्चन भी जहां पे टुकड़ों में वर्क हो रहा है ना, यानी स्टार्ट टू एंड टुगेदर आपने देखा, अल्टरनेटिवली आपने देखा, अब ऐसे क्वेश्चन भी जहां शुरुआत तो कर रहे हैं कोई एक, फिर वो जा रहा है दूसरा आ रहा है, या शुरुआत तो दोनों साथ में कर रहे हैं, जैसे कि ये क्वेश्चन 5 दिन काम किया बराबर 5 डेज, तो 5 और हर दिन दोनों का हमें पता था, एक दिन का एक दिन का टुगेदर 18 डेज, 5 दिन का हो गया 90, इतना काम करना था, 110 अभी भी बचे, ऋषि बचा है जिसका कैपेसिटी है 10 यूनिट पर डे, तो 110 के लिए 11 डेज। और वही पूछा था कितना मोर डेज लगेगा इस बचे हुए काम के लिए, 11। चमका गाइस, एकदम क्लियर है ना। तो यार Raju can do the piece of work in 10 days, Vicky in 12 days, Tinku in 15 days. They all start, इस बार भी तीनों का इंडिविजुअल कैपेसिटी दे दिया है। They all start the work together but Rajiv leaves after 2 days. Rajiv ने 2 दिन ही किया, ठीक है, okay. Now Vicky leaves <laughs> 3 days before the work completed. Guys बात को समझना, Vicky leaves 3 days before the work completed, बस काम खत्म होने में अब 3 दिन बचे ही थे तब विकी चला गया। तो in how many more days, in how many days the work completed, total कितने दिन में काम खत्म हुआ। गाइस देखो अब ऐसे क्वेश्चन में मैं अगेन सिंपल, राजू का 10, विकी का 12, टिंकू का 15, मैं टोटल वर्क डन क्या ले लूँ, 10, 15 और 12 का कॉमन मल्टीपल 120 लो, 240 लो, कुछ भी लो, 60 भी लिया तो चलेगा। तो गाइस राजू का एक दिन का काम कितना हुआ, 10 डेज अगर 120 यूनिट वो अकेला बनाता है 10 दिन में, तो एक दिन का कितना हुआ 12 यूनिट। विकी 12 दिन में 120 यूनिट, तो एक दिन में 10, एंड टिंकू 15 डेज में 120, तो एक दिन में 8। तो यार टुगेदर कितना हो गया, या ये हो गया इनका इंडिविजुअल, चाहे तो टुगेदर भी निकाल लो, ठीक है, टुगेदर कितना हो जाएगा 30 unit. Now they all start work together, they, they यानी तीनों के तीनों ने साथ में शुरू किया, but Rajiv leaves after 2 days. मुझे बताओ राजीव 2 दिन बाद चला गया तो राजू ने कितना काम किया होगा, 12 इंटू 2, 12 यूनिट क्या उसका एक दिन का काम, ये आपका क्या है यूनिट्स पर डे।
units per day. तो 120 यूनिट टोटल वर्क डन करना है, हर एक का हमें इंडिविजुअल पता था, हमने हर एक का यूनिट्स पर डे निकाल लिया। तो राजीव दो दिन के बाद चला गया, तो एक दिन का 12, तो दो दिन का 12 इंटू टू प्लस हम क्या कर रहे हैं, हर वर्कर का अलग अलग निकाल रहे हैं। Vicky leaves three days before the work completed. मैंने कहा इस लाइन को बहुत अच्छी से पढ़ो। विकी कब जा रहा है? तीन दिन बिफोर द वर्क कंप्लीट, मतलब काम खत्म होना ही था उसके तीन दिन पहले। ऐसा नहीं बोला है कि विकी तीन दिन बाद जा रहा है, कि काम शुरू हुआ और तीन दिन में विकी चला गया। अगर ऐसे बोला होता तो विकी का एक दिन का टेन तो तीन का थर्टी आप बोल देते, बट गाइज उसने ऐसा नहीं बोला। वो बोल रहा है विकी कब जा रहा है, बस काम खत्म होने में तीन ही दिन बचे हैं। तो गाइज मैं मान लूं यहाँ टोटल वर्क डन चला, total days x, total days x चला, उसमें से राजू दो दिन में निकल लिया, तीनों ने साथ में काम शुरू किया, they all start work together, Raju दो दिन में निकल लिया, उसने इतना काम किया। प्लस विकी ने बस तीन दिन आखिरी के काम नहीं किया, यानी उसने कितने दिन काम किए, एक्स माइनस थ्री। टोटल काम चला एक्स डेज और विकी ने सिर्फ कितने दिन नहीं काम किए, तीन दिन, क्योंकि बस तीन दिन बचे थे और वो काम छोड़ के चला गया। तो एक्स माइनस थ्री डेज काम किया और उसका एक दिन का काम कितना, इंटू टेन। समझ रहे हो ना आप क्या कर रहे हो, कितना दिन काम किया इंटू एक दिन का काम, कितना दिन काम किया इंटू एक दिन का काम, ये राजू का, ये विकी का प्लस टिंकू। टिंकू एक दिन में आठ डेज काम करता, एट यूनिट काम करता है और उसने कितना दिन काम किया, आखिरी तक। शुरुआत तीनों ने साथ में की, बीच में से राजू निकल लिया, बीच में से विकी निकल लिया, लेकिन टिंकू था कंसिस्टेंट बंदा, तो टिंकू आखिरी तक डटा रहा, यानी उसने पूरे एक्स डेज काम किया। तो आठ दिन into x, sorry eight units per day into x days, और तब जाके उनका पूरा काम हुआ। और पूरा काम मतलब क्या गाइस, 120। इस बार देखो थोड़ा इनडायरेक्ट डेटा दिया, ये थोड़ा सा अब तक जितने भी क्वेश्चन हमने देखे उसमें से थोड़ा हेवी वाला ये था, थोड़ा हेवी वाला ये था, बाकी इजी, समझने को इजी है ना। लीनियर इक्वेशन हुआ है ना भी आपका, राहुल सर ने एकदम शानदार तरीके से कवर करवाया है, ठीक है। तो बस वही इक्वेशन बना है यहाँ पे एक। टोटल वर्क डन पता था, हमने एज्यूम कर लिया उनके इंडिविजुअल डेज से, फिर हर एक के इंडिविजुअल डेज पता थे ये काम करने के लिए, तो हर कोई कितने यूनिट बना रहा है पर डे हमने निकाल लिया। अगर दस दिन ले रहा है 120 के लिए तो बारह unit per day Raju, ten पर विकी पर डे, और टिंकू एट यूनिट पर डे। अब तीनों ने काम शुरू किया साथ में, राजू दो दिन बाद चला गया इसलिए उसका एक दिन का काम इंटू टू, विकी सिर्फ तीन दिन आखिरी में नहीं था, बाकी पूरा टाइम था, यानी टोटल डेज अगर एक से तो उसके में से सिर्फ तीन दिन नहीं था, तो एक्स माइनस थ्री डेज था, इंटू पर डे का काम दस यूनिट विकी का, और टिंकू स्टार्ट टू एंड पूरा था, यानी पूरे एक्स डेज आठ आठ यूनिट बनाते हुए, तब एक सौ बीस हुआ। बस इसको सॉल्व कर लो गाइस, टेन इस पूरे ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करेगा, ten x minus thirty plus eight x. अब देख लो ten x minus plus eight x eighteen x, twenty four minus thirty minus six is equal to one twenty, minus six इधर गया प्लस हो गया तो वन ट्वेंटी सिक्स, और एटीन वन ट्वेंटी सिक्स को डिवाइड करता है, ये तो यार डायरेक्ट है, एटीन सेवन जार वन ट्वेंटी सिक्स, तो सेवन डेज लगे टोटल काम करने में। और क्वेश्चन ने यही पूछा है in how many days work completed, seven days.
In how many days work completed? Seven days. चमका गाइस। तो बस यही चीज़ें हैं यार, यही टाइप के क्वेश्चन है, इसी टाइप की वैरायटी है, यही पूछा जाता है और पूछेंगे। ये मैंने जैसे कहा ओमेट की डायरेक्ट वैरायटी है, cat के लिए और एडवांस है, लेकिन ये फाउंडेशन है, ये समझ गया तो वो पेल दोगे, ठीक है। तो यस, जैसे मैंने कहा ये Time & Work का सेशन वन था, सेशन टू में और भी हम इस टाइप के क्वेश्चन थोड़े बहुत ट्विस्ट के साथ, फिर मैंने कहा इफिशियंसी और टाइम का रिलेशन, फिर वेजेस और टाइम का रिलेशन, और सबसे इंपॉर्टेंट एक हटके वैरायटी है जहाँ पे mix category of worker, men women साथ में काम करेंगे, उसको कैसे टैकल करना है वो हम देखेंगे इस नेक्स्ट सेशन में। लेकिन इतना पढ़ो, इसकी डीपीपी सॉल्व करो, और अब तो टेंशन नहीं, कोई डीपीपी अगर आपको ना भी आए तो उसके हम लाइव सॉल्यूशन ला चुके हैं। इस वेंसडे को हम मिलने वाले हैं, पहले दो टॉपिक के देख लो वीडियो एक बार, डीपीपी भी और उसके लाइव सॉल्यूशन हम देखेंगे कमिंग वेंसडे नाइन पी एम। और ऐसे सारे टीचर्स आखिरी तक ये चलेगा सिलसिला। ये गाइस कोई डक डाउट होगा, कोई श-, कोई भी आपका कुछ, अ, जेन्युइन कोई रिक्वायरमेंट होगी कमेंट करो, अदरवाइज पढ़ते रहो यार, ठीक है ना, क्लियर है? ठीक है गाइस, तो फिर एक होमवर्क देता हूँ मैं आपको, एक फटाफट से होमवर्क ले लो शानदार, और फिर हम खत्म करते। तो ये आप होमवर्क ले लो, स्क्रीनशॉट लेना है ले लो, या डिक्टेट करना है आपको नोट डाउन करना है कर लो। ए चौबीस दिन में काम कर रहा है, B nine days, C twelve days, बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह तीनों का इंडिविजुअल दे दिया है, तो टोटल वर्क डन आप कुछ भी एज्यूम कर लो और शुरुआत करो, ठीक है। B and C start the work but force to leave after three days, ऐसे क्वेश्चन हम स्टैंडर्ड अप्रोच से भी कर सकते हैं, जो मैं आपको सेकंड सेशन में, नेक्स्ट सेशन में बताऊंगा। आप सोच रहे होंगे सर ऐसे क्वेश्चन का तो आपने सिर्फ रैंडम अप्रोच बताया, स्टैंडर्ड नहीं है, बिल्कुल है गाइस, तो मैं आपको नेक्स्ट सेशन में बताऊंगा। मैंने कहा ना अभी एक सेशन और बचा है Time & Work का, तो आप फिलहाल रैंडम को समझे होंगे तो उससे करके दिखा दो। तीनों का अलग से दिया है, टोटल वर्क डन एज्यूम कर लो, B and C work but force to leave after three days, यानी बी और सी ने सिर्फ तीन तीन दिन काम किए, तो एक दिन का कितना यूनिट है बी और सी का समझ जाएगा, इंटू थ्रीज कर लेना दोनों के लिए, ठीक है। And the remaining work was done by A in how many days. बिल्कुल अभी तक आपने जो क्वेश्चन देखे हैं उसी टाइप का है, थोड़ा बहुत अलग सलग, लेकिन कर लोगे। तो ये आपके लिए होमवर्क है दोस्तों। टोटल वर्क डन एज्यूम कर लेना, उससे ए बी सी का यूनिट्स पर डे मिलेगा। फिर B and C start the work, यानी स्टार्टिंग में ए नहीं है, सो बी और सी है, लेकिन दोनों ने तीन तीन दिन काम किया है, तो कितना हो जाता है टोटल में से माइनस कर लेना, और बचा हुआ ए कर रहा है, और ए की भी कैपेसिटी आपको समझ ही गई है, तो उस कैपेसिटी से बचा हुआ काम करने में ए कितने दिन लेगा बताना होमवर्क में जरूर बताना गाइस, और डीपी भी ट्राई करना। तो दैट्स इट। तो जो भी चीज़ें बची है आपको, जो इसका इस टाइप के क्वेश्चन का स्टैंडर्ड पैटर्न देखना है, और भी नए नए मस्त वैरायटी जो Time & Work में बचेगा इस नेक्स्ट सेशन में देखेंगे। लेकिन अगेन आपके भी कोई फ्रेंड न्यू जुड़ रहे हैं हमारे साथ, उनको ये सेशन देखना जरूर बोलना नेक्स्ट सेशन देखने से पहले। Thank you so much, bye bye, good day, take care, enjoy.